Welcome to robust news. Robust news में आपका स्वागत है। Corona वैक्सीन लेने के बाद क्या होता है, आप इसे देखिए, आपको देखने से भी बहुत सारा ज्ञान प्राप्त होगा। Corona वैक्सीन लेने के बाद एड्स भी हो जाता है और Corona भी हो जाता है। साक्षात आपके सामने में वीडियो नज़र आ रहा है, आप देखिए और समझिए और ज्ञान प्राप्त कीजिए। बने रहिए चैनल पर।
Welcome to robust news. Robust news में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे अदरक और उससे होने वाले फ़ायदे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें। सालों से हर भारतीय रसोइयों में अदरक को इस्तेमाल में लाया जाता है, रहा है। वजह है इसका खास स्वाद। लेकिन क्या आप जानते हैं कि भोजन में स्वाद लाने के साथ ही अदरक कई औषधीय गुणों से भी समृद्ध है। यही वजह है कि अदरक को कई स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से राहत पाने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। स्टाइल क्रेज के इस लेख, इस वीडियो में हम आपको अदरक के औषधीय गुण के साथ ही अदरक के फायदे विस्तार से बताएँगे, ताकि आप अदरक खाने के फ़ायदे और बेहतर तरीके से समझ पाए। वहीं इससे पहले यह जान लेना भी ज़रूरी है कि अदरक का उपयोग केवल घरेलू उपचार के तौर पर किया जा सकता है। इसे बताई जाने वाली समस्याओं का इलाज न समझा जाए। किसी भी बीमारी का इलाज डॉक्टरी सलाह पर निर्भर करती है। इस वीडियो में हम अदरक के औषधीय गुण से जुड़ी कई रोचक बातें बताएँगे। चलिए तो अब हम फ़ायदा बताना शुरू करते हैं। अदरक खाने के फ़ायदे कई हैं, जिनमें पाचन प्रक्रिया में सुधार भी शामिल है। NCBI national centre for biotechnology information की वेबसाइट पर प्रकाशित एक शोध से यह बात प्रमाणित होती है। शोध में माना गया कि अदरक कब्ज, पेट दर्द, पेट की ऐंठन, मरोड़ और गैस जैसी कई समस्याओं से राहत दिलाने में सहायक साबित हो सकता है। वहीं यह अपच की समस्या को ठीक करने में भी मददगार हो सकता है। इस आधार पर यह माना जा सकता है कि अदरक के फायदे पेट के लिए प्रभावी हैं, साथ ही यह पाचन को मजबूत बनाने का भी काम करता है। अब हम दूसरे नंबर का फायदे पर बात करेंगे, कैंसर से बचाव। कैंसर से बचाव में भी अदरक का उपयोग उपयोग लाभकारी परिणाम प्रदर्शित कर सक, करता है। दरअसल अदरक से संबंधित चूहों पर किए गए एनसीबीआई के शोध से इस बात की पुष्टि होती है। शोध में माना गया कि अदरक में एंटी इन्फ्लेमेटरी सूजन कम करने वाला और एंटी कैंसर कैंसर के प्रभाव को कम करने वाला गुण मौजूद होता है। इस गुण के कारण अदरक स्तन कैंसर, गर्भाशय के कैंसर और लीवर कैंसर से बचाव में सकारात्मक प्रभाव प्रदर्शित कर सकता है।
इस आधार पर यह कहना गलत नहीं होगा कि अदरक खाने के फायदे कुछ हद तक कैंसर से बचाव में मददगार साबित हो सकते हैं। हालाँकि इसे कैंसर का इलाज नहीं कहा जा सकता है। कैंसर एक घातक और जानलेवा बीमारी है, इसलिए इसका डॉक्टरी परामर्श पर इलाज किया जाना अनिवार्य है। इस बात का ध्यान रखेंगे। अल्जाइमर में पहुँचाए लाभ। अल्जाइमर दिमाग से संबंधित एक तंत्रिका विकार है, जिसमें बढ़ती उम्र के साथ लोगों में भूलने की समस्या देखी जाती है। अदरक का उपयोग इस उपयोग कर इस समस्या के बढ़ते प्रभाव को काफ़ी हद तक नियंत्रित करने में मदद मिल सकती है। इस बात को अदरक से संबंधित एनसीबीआई की वेबसाइट पर प्रकाशित एक शोध में भी स्वीकार किया गया है। शोध में माना गया कि अदरक में जिंजरोल, शोगोल और जिंजरोन जैसे कई फाइटोकेमिकल्स मौजूद होते हैं, जो दिमाग को संदेश पहुँचाने वाले न्यूरॉन की प्राकृतिक क्षति को रोकने में मदद कर सकते हैं। इससे अल्जाइमर की समस्या में काफ़ी हद तक राहत मिल सकती है। इस आधार पर यह माना जा सकता है कि अदरक का उपयोग कई अल्जाइमर के प्रभाव को कुछ हद तक नियंत्रित करने में मदद मिल सकती है। अब मैं चौथा पॉइंट पे आ रहा हूँ, मतली व उल्टी में पहुँचाए आराम। मतली व उल्टी की समस्या में भी जिंजर के फायदे हासिल किए जा सकते हैं। यह बात इंटीग्रेटिव मेडिसिन इनसाइट्स द्वारा किए गए एक शोध से प्रमाणित होती है। शोध में पाया गया कि अदरक में एंटी एमेटिक मतली और उल्टी के आभास को कम करने वाला प्रभाव पाया जाता है। इस प्रभाव के कारण अदरक मुख्य रूप से गर्भावस्था और कीमोथेरेपी के बाद होने वाली मतली की समस्या से राहत दिला सकता है। ऐसे में यह कहा जा सकता है कि अदरक का उपयोग कर मतली व उल्टी की समस्या से राहत पाने में मदद मिल सकती है। अब हम पाँचवें पॉइंट पे बात करेंगे, वह है दर्द को करे करे कम। दर्द को करे कम। चलिए, यूनाइटेड स्टेट के नेब्रास्का विश्वविद्यालय द्वारा एक शोध में पाया गया कि अदरक में एनाल, एनाल्जेसिक दर्द निवारक गुण पाया जाता है। इस गुण के कारण अदरक खिलाड़ियों में अधिक तनाव के कारण होने वाले मांसपेशियों के दर्द पर व्यापक प्रभाव छोड़ सकता है। वहीं दूसरी ओर तेहरान के शाहिद विश्वविद्यालय द्वारा किए गए एक शोध में माना गया कि अदरक मासिक धर्म के दर्द, मासिक धर्म मासिक धर्म जो होता है, उसके मासिक धर्म में जो प्रॉब्लम होता है या दर्द होता है उसको नियंत्रित करता है। इन दोनों तथ्यों को देखते हुए यह कहना गलत नहीं होगा कि अदरक के औषधीय गुण मांसपेशियों में खिंचाव, तनाव व सूजन के कारण होने वाले दर्द को कम करने में मदद कर सकते हैं। अब छठा पॉइंट पे बात करेंगे जो है मासिक धर्म में अदरक के फायदे। जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुके हैं कि अदरक में दर्द निवारक और सूजन को कम करने वाले गुण मौजूद होते हैं। यह गुण मांसपेशियों के खिंचाव और तनाव को दूर करने के साथ साथ मासिक धर्म के दौरान होने वाले दर्द से राहत दिलाने में भी सहायक साबित हो सकते हैं। ऐसे में यह कहना गलत नहीं होगा कि मासिक धर्म की पीड़ा से बचाव के लिए भी जिंजर के फायदे कारगर साबित हो सकते हैं। अब हम सातवां पॉइंट पे चलेंगे, माइग्रेन। आपको बताया जा चुका है कि अदरक में दर्द निवारक गुण मौजूद होते हैं। यही दर्द निवारक गुण माइग्रेन की समस्या समस्या भी सहायक साबित हो सकता है। एनसीबीआई की वेबसाइट पर प्रकाशित अदरक से संबंधित एक शोध में इस बात का जिक्र मिलता है। शोध में माना गया कि अदरक का रस माइग्रेन के तीव्र दर्द को नियंत्रित कर आराम पहुंचाने का काम कर सकता है। ऐसे में यह कहा जा सकता है कि माइग्रेन पीड़ित के लिए अदरक का सेवन लाभदायक साबित हो सकता है। हृदय स्वस्थ बनाए रखें। आठवां पॉइंट है, हृदय स्वस्थ को बनाए रखने के लिए भी अदरक का सेवन किया जा सकता है। दरअसल विशेषज्ञों के मुताबिक अदरक के औषधीय गुण कई हैं। इनमें सूजन, मुक्त कणों का प्रभाव, खून जमने की प्रक्रिया, बढ़ा हुआ ब्लड प्रेशर और लिपिड को नियंत्रित करने की नियंत्रित करने की क्षमता शामिल है। यह सभी प्रभाव संयुक्त रूप से हृदय स्वास्थ्य को प्रभावित कर उसे स्वस्थ बनाए रखने में मदद कर सकते हैं। इस आधार पर यह माना जा सकता है कि अदरक का सेवन कर हृदय स्वास्थ्य को बरकरार रखने में मदद मिल सकती है। अब हम नौवां पॉइंट पर बात करें, कोलेस्ट्रॉल और ब्लड प्रेशर को नियंत्रित कैसे करते हैं। आपको पहले बता चुके हैं कि अदरक में हाइपोटेंसिव यानी ब्लड प्रेशर कम करने वाला प्रभाव पाया जाता है। वही अदरक से जुड़े एक अन्य शोध में माना गया कि अदरक का रस लिपिड को नियंत्रित करने के साथ ही बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद कर सकता है। इन दोनों तथ्यों को देखते हुए यह माना जा सकता है कि अदरक कोलेस्ट्रॉल और ब्लड प्रेशर दोनों को नियंत्रित करने में सकारात्मक प्रभाव प्रदर्शित करता है या कर सकता है। अब हम दसवां पॉइंट पे बात करेंगे आर्थराइटिस में मददगार। हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि अदरक में एंटी इन्फ्लामेटरी यानी सूजन कम करने वाला और एनाल्जेसिक यानी दर्द निवारक दोनों गुण मौजूद होते हैं। इन दोनों गुणों के कारण अदरक आर्थराइटिस आर्थराइटिस यानी जोड़ों में दर्द से राहत दिलाने में मदद कर सकता है। इस बात का प्रमाण एनसीबीआई के एक शोध से मिलता है। शोध में माना गया कि अदरक अन्य शारीरिक समस्याओं के साथ ही आर्थराइटिस की समस्या से भी राहत दिलाने का काम कर सकता है। हालाँकि यह समस्या में कितना प्रभावी है, इस विषय पर अभी और शोध किए जाने की आवश्यकता है। अब हम ग्यारह पॉइंट पर चलेंगे, डायबिटीज़ नियंत्रण में सहायता। Iranian journal of pharmaceutical research द्वारा अदरक पर की गई एक रिसर्च में इसे डायबिटीज़ पर प्रभावी पाया गया है। शोध में माना गया कि यह बढ़े हुए ब्लड शुगर की मात्रा को नियंत्रित करने के साथ ही इंसुलिन की सक्रियता को बढ़ाने का काम कर सकता है। इस तरह यह व्यापक रूप से डायबिटीज़ की समस्या से प्रभावी साबित हो सकता है। अब बारह पॉइंट जो बता रहे हैं बहुत ही इम्पोर्टेंट है। बढ़ते हुए वज़न को नियंत्रित कर उसे कम करने में भी अदरक का इस्तेमाल फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। अदरक से संबंधित एनसीबीआई की वेबसाइट पर एक शोध से इस बात की पुष्टि होती है। शोध में माना गया कि अदरक एक फैट बर्नर की तरह काम कर सकता है और पेट, कमर और कूल्हों पर जमी चर्बी को कम करने में सहायक साबित हो सकता है। वहीं यह मोटापा पैदा करने वाले जोखिम को दूर रखने में भी मदद कर सकता है। इस आधार पर यह कहा जा सकता है कि अगर संतुलित खान पान के साथ अदरक का सेवन किया जाए तो निश्चित तौर पर वज़न कम करने में मदद मिल सकती है। आप चाहे तो वज़न कम करने के लिए अदरक को डिटॉक्स ड्रिंक में भी शामिल कर सकते हैं। अब हम तेरह पॉइंट व तेरहवा पॉइंट पे बताएँगे प्रतिरोधक क्षमता को कैसे बढ़ाते हैं। अदरक का सेवन कर शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को बनाए रखने में भी मदद मिल सकती है। इस बात की पुष्टि international journal of preventive medicine द्वारा किए गए एक शोध में होती है। शोध में पाया गया कि अदरक में एंटीऑक्सीडेंट यानी मुक्त मुक्त कणों को नष्ट करने वाला और एंटी इन्फ्लामेटरी सूजन कम करने वाला गुण तो पाया ही जाता है, साथ ही इसमें इम्यूनो न्यूट्रिशन गुण भी मौजूद होता है, यानी यह प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ावा देने में मददगार साबित हो सकता है। इसके लिए आप अदरक के पाउडर का चाय या काढ़ा में इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम नेक्स्ट एक पॉइंट बता रहे हैं, इन्फेक्शन से करे बचाव। अदरक को सालों से कई शारीरिक समस्याओं से राहत पाने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता रहा है। इन समस्याओं में इन्फेक्शन से बचाव भी शामिल है। विशेषज्ञों के मुताबिक अदरक में एंटी माइक्रो माइक्रोबियल यानी बैक्टीरिया को नष्ट करने वाला गुण मौजूद होता है। इस कारण यह विभिन्न प्रकार के बैक्टीरिया से होने वाले संक्रमण से बचाव करने में मदद कर सकता है। वहीं ताइवान के एक मेडिकल यूनिवर्सिटी की रिसर्च में भी पाया गया कि ताज़ी अदरक का अर्क S H R S V human respiratory syncytial virus के प्रभाव को कम कर सकता है। दूसरी ओर फूड साइंस एंड रिसर्च के एक शोध से इस बात का पता चलता है कि अदरक के गुण सामान्य सर्दी, जुकाम, गले की खराश और बुखार के संक्रमण से भी बचाव में कारगर साबित हो सकते हैं। सर्दी या बुखार के संक्रमण से बचने के लिए अदरक का शहद के साथ सेवन करना फायदेमंद साबित हो सकता है। अब हम पांचवा पॉइंट पर बात करेंगे जो काफ़ी लाभकारी है, वो है त्वचा के लिए लाभकारी। बेदाग और कील मुहासों से रहित त्वचा पाने के लिए भी अदरक का इस्तेमाल फायदेमंद साबित हो सकता है। विशेषज्ञों के मुताबिक मुहासे और दाग धब्बों की समस्या से राहत दिलाने में अदरक का इस्तेमाल सकारात्मक प्रभाव प्रदर्शित कर सकता है। हालाँकि यह स्पष्ट नहीं है कि मुहासों की समस्या में अदरक किस तरह से काम करता है, इसलिए इस संबंध में अभी और शोध किए जाने की आवश्यकता है। जैसा अपडेट होगा मैं फिर नेक्स्ट वीडियो पे बताऊंगा। हालांकि इस आधार पर यह कहना गलत नहीं होगा कि अदरक का सेवन त्वचा पर होने वाली इन समस्याओं से राहत दिलाने में कुछ हद तक फायदेमंद साबित हो सकती है। अब हम सोलहवां पॉइंट बता रहे हैं जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। जैसा कि हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि अदरक में एंटी माइक्रोबियल सूक्ष्म बैक्टीरिया को नष्ट करने वाला गुण पाया जाता है। वहीं विशेषज्ञों के मुताबिक बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण भी बाल झड़ने की समस्या देखी जा सकती है। ऐसे में अगर कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण बाल झड़ने की समस्या से परेशान है तो यह अदरक के गुण मददगार साबित हो सकते हैं। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आप अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, कमेंट में अपनी राय दें। आपका दिन शुभ रहे। Thanks audience, thanks listener.
Welcome to robust news. Robust news में आपका स्वागत है। बने रहेंगे चैनल पर। आज जो हम बताएंगे ऑनियन जो डायबिटीज़ को ख़त्म करता है। डायबिटीज़ में रोज़ाना पिए प्याज का पानी, छूमंतर हो जाएगा बीमारी। तो चलिए बने रहिए चैनल पर। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें। डायबिटीज़ के मरीजों को अपने खान पान में काफ़ी सावधानी बरतनी पड़ती है। फाइबर से भरपूर प्याज के रस के सेवन से डायबिटीज़ को कंट्रोल में रखा जा सकता है। डायबिटीज़ एक ऐसी स्थिति है जिसमें शरीर पर्याप्त इंसुलिन पैदा नहीं कर पाता या पैदा हुई इंसुलिन को सपोर्ट नहीं कर पाता है। पिछले कुछ सालों में यह पूरी दुनिया में एक कॉमन बीमारी के रूप में उभर कर सामने आई है। डायबिटीज़ एक मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है जिससे शरीर में ब्लड शुगर लेवल का उतार चढ़ाव होता है। डायबिटीज़ कई प्रकार के होते हैं, type one, type two, type three, gestational और प्री डायबिटीज़। चूँकि डायबिटीज़ का कोई स्टिक इलाज नहीं है, केवल इसके लक्षणों को देखकर उस हिसाब से इसका इलाज किया जाता है।
डायबिटीज़ शरीर को कमज़ोर करने के साथ साथ ऑर्गन फेलियर, मोटापा बढ़ाने, किडनी और आंखों की खराबी का कारण बनता है। यह इम्यूनो सिस्टम को बाधित करता है और डायबिटीज़ पेशेंट को हृदय संबंधी प्रॉब्लम की समस्या होना भी इससे जुड़ा हुआ है। डायबिटीज़ में ब्लड शुगर के लेवल को कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी होता है। वैसे तो डाइट और दवाइयों के अलावा घरेलू नुस्खे के द्वारा भी बॉडी में ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल किया जाता है। आज हम प्याज के रस के बारे में बता रहे हैं। लो कैलोरी वाली डिटॉक्स ड्रिंक जो ब्लड शुगर के लेवल को कंट्रोल करने में फ़ायदेमंद मानी जाती है। प्याज भारतीय रसोइयों में उपयोग किया जाने वाला एक महत्वपूर्ण सब्जी है। रोज़ाना प्याज को सब्जी में मसाले के रूप में उपयोग करने के अलावा अपने भोजन के साथ सलाद के रूप में कच्चा खाया जाता है। इसे सूप, पकौड़े, बर्गर या सैंडविच में उपयोग किया जाता है। इसे सूप, पकौड़े, बर्गर या सैंडविच में उपयोग किया जाता है। कई फूड जिन्हें ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने के लिए कारगर माना जाता है, उनमें प्याज भी एक है। कुछ स्टडी से पता चला है कि प्याज खाने से हृदय रोग के जोखिम के कारकों को कम करने में मदद मिल सकती है, जैसे कि high blood pressure, high triglyceride level और सूजन। प्याज में कैलोरी की मात्रा कम होती है और पोषक तत्व विटामिन सी, बी और पोटेशियम की पर्याप्त मात्रा होती है। डायबिटीज़ रोगियों के लिए कम ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाले फूड्स का सेवन करना फ़ायदेमंद होता है। यह ब्लड शुगर लेवल कर लेवल को कंट्रोल करने में मदद करता है। ये फूड्स ब्लड में धीरे धीरे शुगर को छोड़ने में मदद करते हैं। प्याज में फाइबर फाइबर प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। यह बॉडी में शुगर लेवल को कंट्रोल करने में हेल्पफुल होती है। डाइजेशन को सही करती है। प्याज में मौजूद फाइबर मल त्याग को आसान बनाते हैं। प्याज में एंटीऑक्सीडेंट शामिल होते हैं, जो बॉडी की, बॉडी के फ्री रेडिकल्स से लड़ने में मददगार होते हैं और स्किन को हेल्दी रखने में फ़ायदेमंद होते हैं। प्याज का पानी डायबिटीज़ को कंट्रोल में रखने के अलावा इम्यून सिस्टम को भी बूस्ट करता है। प्याज में मौजूद कंपाउंड सूजन को दूर करने में मदद करते हैं। ट्राइग्लिसराइड्स और कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कम करते हैं, जो हृदय रोग रोग के जोखिम को कम करते हैं। वज़न कम करने और शुगर लेवल को कंट्रोल में रखने के लिए हमेशा कार्बोहाइड्रेट के संतुलित मात्रा में सेवन करने की सलाह दी जाती है। प्याज में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा कम होती है, जो शरीर में शुगर लेवल को कंट्रोल करने में मदद करते हैं। कार्बोहाइड्रेट वाले खाद्य पदार्थों के सेवन से ब्लड में शुगर और ग्लूकोज का लेवल तेज़ी से बढ़ सकता है, जो डायबिटीज़ पेशेंट के लिए खतरनाक हो सकता है।
अब प्याज का पानी बनाने की सामग्री क्या है उसके लिए मैं थोड़ा तरीका बता रहा हूँ। दो कटा हुआ प्याज लीजिए, एक कप पानी लीजिए, एक चम्मच नींबू का रस लीजिए, एक चुटकी सेंधा नमक लीजिए। इसको बनाने का तरीका बहुत आसान है। सभी सामग्री को लेकर ब्लेंडर में पीस लें, फिर इसमें नींबू का रस और सेंधा नमक मिलाएँ। नमक प्याज के तीखेपन को कम करने में मदद करता है। आप चाहें तो चुटकी भर नमक और थोड़ा सा शहद मिलाकर भी पी सकते हैं।
Welcome to robust news. Robust news में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे लहसुन का। तो लहसुन के, लहसुन प्याज की जाति की वनस्पति है। इस वनस्पति में एक तीव्र गंध होती है, जिसके कारण इसे एक औषधि का दर्जा दिया गया है। दुनिया भर में लहसुन का उपयोग मसाले, चटनी, सॉस, अचार तथा दवाओं के तौर पर किया जाता है। लहसुन का उष्मांक 145 है। वैज्ञानिक नाम है ओलियम सैटिवम, संस्कृत में नाम है लहसुन, अंग्रेजी में नाम है गार्लिक। लहसुन के छह फायदे आपको हम बताएँगे। सांस के विकार में, पाचन के विकार में और उच्च रक्तचाप में, हृदय रोग में, हार्ट प्रॉब्लम में, कैंसर में और त्वचा का विकार में। तो बने रहेंगे चैनल पर। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट में अपनी राय दें और हमारे बताए हुए एक्सपेरिमेंटल आइडियाज़ को आप ज़रूर सुने, जानें, आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। लहसुन दमा के रोगियों के लिए अत्यंत लाभदायक साबित हो सकता है। सांस आसानी से चले, इसलिए लहसुन की एक पंखुड़ी गर्म करके नमक के साथ खाएं। दमा कम होने के लिए एक प्याली गर्म पानी में दो चम्मच शहद और दस बूंद लहसुन का रस लीजिए। सोने से पूर्व लहसुन की तीन पंखुड़ियाँ दूध में उबालकर लेने से रात रात में दमा की तकलीफ काफ़ी हद तक कम हो सकती है। दमा से आराम पाने के लिए एक लहसुन बारीक पीस कर 120 मिली मोल्ट विनेगर में डालकर उबाल लीजिए। ठंडा होने के बाद छान कर उतनी ही मात्रा में शहद मिलाकर तैयार करें। यह रसायन दो चम्मच मेथी के अर्क के साथ सोने से पूर्व लें। निमोनिया में आराम पाने के लिए एक लीटर पानी में एक ग्राम लहसुन और एक सौ दो सौ पचास मिली दूध डालकर उबाले। एक चौथाई होने तक उबालते रहे। यह दूध में यह दूध में तीन दिन में तीन बार लें। क्षय रोग में आराम पाने के लिए लहसुन दूध में उबाल कर लेना चाहिए, एक ऐसा आयुर्वेद में बताया गया। अब हम बताएंगे पाचन विकार। लहसुन शरीर के विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है। पाचन रस का स्रोत अच्छा करता है, जिससे आंतों की सर्पिल हलचल में गति मिलती है। किसी भी पाचन विकार में लहसुन का दूध या पानी के साथ अर्क लिया जा सकता है। आंतों के जीवाणु संक्रमण में लहसुन के इस्तेमाल से फायदा मिलता है। यह कृमिनाशक भी है और हर रोज लहसुन के दो गांठें खाने से अत्यंत लाभ प्राप्त होता है।
कोलाइटिस पेचिश में लहसुन की एक कैप्सूल काफ़ी है। पेट की सभी रोगों से राहत पाने के लिए लहसुन का एक, लहसुन एक हिस्सा सेंधा नमक और घी में भुना हुआ हींग एक चौथाई हिस्सा अदरक के रस के साथ लेने से बहुत लाभ मिलता है। अब हम बात करेंगे उच्च रक्तचाप वालों के लिए। लहसुन के उचित उपयोग से रक्त वाहिकाओं के ऊपर आने वाला दबाव और तनाव कम हो हो जाता है। नाड़ी और हृदय के कंपन की गति कम होती है। उच्च रक्तचाप के उपचार के लिए लहसुन तेल की छह बूंदें चार चम्मच पानी के साथ दो बार लें। बढ़ा हुआ रक्तचाप कम करने के लिए लहसुन, पुदीना, जीरा, धनिया, काली मिर्च और सेंधा नमक से बनी हुई चटनी का सेवन करना चाहिए। अब हम बात करेंगे हृदय रोग, रोगियों के लिए। लहसुन के नियमित सेवन से रक्त वाहिका में जमा हुआ कोलेस्ट्रॉल आसानी से निकलने में मदद होती है और दिल का दौरा आने की संभावना कम होती है। यदि किसी को दिल का दौरा आने की संभावना है तो उसे प्रतिदिन पाँच छः पंखुड़ियाँ अवश्य लेनी चाहिए। दूध के साथ लहसुन लेने।
Welcome to robust news. Robust news में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम जिस चीज़ की जानकारी देंगे वो बहुत ही साधारण सा चीज़ है और इसके बहुत ही सारे इसके फ़ायदे हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट में अपनी राय दें और चैनल को लाइक करना ना भूलें। वो है जीरा। आप सभी सब्जी में खाते हैं तो जीरा, लेकिन इसके बारे में जानते होंगे शायद ही ये नहीं जानते होंगे जो हम बताने की कोशिश करेंगे। और जो लेबोरेटरी साइंस कहती है हम उस पर आज बात करेंगे कि साइंस इस बारे में क्या कहता है और कैसे इसके फ़ायदे हैं। जीरा के बिना शायद ही कोई सब्जी बनाई जाती होगी। जब भी कोई सब्जी बनाई जाती है तो सबसे पहले जीरा का छौंक ही लगाया जाता है। आप भी जीरा का उपयोग करते होंगे और केवल इतना ही जानते होंगे कि जीरा का प्रयोग सब्जी में किया जाता है। यह नहीं जानते होंगे कि जीरा के प्रयोग से कई बीमारियों का इलाज भी किया जा सकता है, नहीं बीमारियों का उपचार भी किया जा सकता है। जी हाँ, आयुर्वेदिक, आयुर्वेद में जीरा को एक बहुत ही फायदेमंद औषधि बताया गया है और यह भी बताया गया है कि कैसे जीरा का सेवन कर अनेक रोगों की रोकथाम करने में मदद मिल सकती है। इसी वजह से हम आज जीरा के खेत से लेकर के लेबोरेटरी साइंस तक के बारे में इस पर जानकारी देंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो कृपया आप चैनल को सब्सक्राइब करें। जीरा क्यूमिन सीड्स इन हिंदी एक मसाला है। आयुर्वेद के अनुसार जीरा तीन तरह का होता है, जो ये है काला जीरा, केरम कार्विलिन, सफ़ेद जीरा, क्यूमिनम साइमिनियम लिन, अरण्य जीरा यानी जंगली जीरा, सेंट्राथेरम एंथेलमिनिटिकम लिंक कुंटिची। सफ़ेद जीरा से सभी लोग परिचित हैं क्योंकि इसका प्रयोग मसाले के रूप में किया जाता है। श्यामले रंग का जीरा यानी कृष्ण जीरा भी सफ़ेद जीरा की तरह ही होता है। दोनों में इतनी समानता होती है कि भेद करना मुश्किल हो जाता है, लेकिन श्यामले रंग का जीरा सफ़ेद जीरा से महंगा होता है। इसके फूल सफ़ेद रंग के छत्रकों में लगते हैं जो पकने पर फलों में बदल जाते हैं। इसका पौधा 60 से 90 सेंटीमीटर और सीधा होता है। इसके फूल गहरे नीले या बैंगनी रंग के होते हैं। इसके फल 4.5 से 6 एमएम लंबे बेलनाकार होते हैं। इसका रंग भूरा और काला होता है। इसमें तीखी गंध होती है। जीरा के पौधे में फूल और फल जून से अगस्त में आता है। अन्य भाषाओं में जीरा के नाम। जीरा कॉल इन डिफरेंट लैंग्वेजेस। सफ़ेद जीरा का वानस्पतिक नाम क्यूमिनम साइमिनम है, लेकिन इसे अन्य नामों से भी जाना जाता है। हिंदी में जीरा, सादा जीरा, साधारण जीरा, सफ़ेद जीरा कहते हैं। उर्दू में जीरा कहते हैं। इंग्लिश में कॉमन करावे क्यूमिन यानी जीरा, अजा, अजाजी जरन दीर्घा जीरा। अब बंगाली में कहते हैं सादा जीरे या जीरे। मराठी में कहते हैं जिर्रे, पांडरे जिर्रे। गुजराती में कहते हैं जीरू साकनू जिर्रू। संस्कृत में कहते हैं जीरेगे, विलिय जीरेगे, विलिय जीरगे। तेलुगु में कहते हैं जिलकारा जिलकारा, जिलकरर। तमिल में कहते हैं सिरागम। मलयालम में कहते हैं जीराकम और नेपाली में कहते हैं जीरा। पर्शियन यानी कि फारसी में कहते हैं जीरे सफ़ेद। इसी तरह काला जीरा, ब्लैक जीरा का वानस्पतिक नाम केरम कार्बिलिन है और इसे इन नामों से भी जाना जाता है। चलिए, ये तो हुआ इनके नाम। जीरा के फायदे और उपयोग बताएंगे हम। आप मसाले के अलावा जीरा का औषधीय प्रयोग भी कर सकते हैं। या जीरा के इस्तेमाल की मात्रा और विधियों की जानकारी हम देंगे। जूं यानी कि सिर पे जो लीक होते हैं उसको ख़त्म करने के लिए जीरा का प्रयोग कैसे करें। जूं या लीक से बहुत लोग परेशान रहते हैं, खासकर महिलाएं जू से अधिक परेशान रहती है। जू से निजात पाने के लिए जीरा बीज के चूर्ण लें, इसे नींबू के रस के साथ मिलाकर सिर पर लेप करें, इससे जू मर जाती है। खुजली में फायदेमंद जीरा का इस्तेमाल।
खुजली के छुटकारा पाने के लिए 40 ग्राम जीरा और 20 ग्राम सिंदूर लें। इसे 320 मिली कड़वे तेल में पका कर लगाएँ, खुजली में लाभ होगा। हिचकी में फायदेमंद जीरा का सेवन। हिचकी की परेशानी में पाँच ग्राम जीरा को घी में मिला कर मिला लें और इसे चिल्लम में डालकर धूम्रपान करें, इससे हिचकी बंद हो जाती है। हिचकी में फायदे, मुँह से बदबू आने पर जीरा का प्रयोग करें। वो कैसे, अब मैं वो बता रहा हूँ। जीरा तथा सेंधा नमक, जीरा तथा सेंधा नमक के चूर्ण का दिन में दो बार सेवन करें, इससे मुँह में आने वाली बदबू ठीक होती है। मुँह से बदबू आने पर गोरखमुंडी से लाभ। मतली और उल्टी में, मतली और उल्टी में यानी उल्टी और मतली में जीरा के प्रयोग से फायदा, वो कैसे होगा चलिए। मतली और उल्टी की परेशानी में जीरे को रेशमी कपड़े में लपेट लें, इसकी बत्ती बना लें और इसका धुआँ नाक में सूंघें, इससे फायदा होता है। सौ वर्चल नमक, जीरा, शर्करा तथा मरीच का बराबर बराबर भाग दो ग्राम का चूर्ण बना लें। इसमें चार ग्राम मधु मिलाकर दिन में तीन चार बार सेवन करें, इससे मतली और उल्टी रुकती है। जीरा का उपयोग कर सर्दी जुकाम से राहत। सर्दी जुकाम या पुरानी सर्दी से राहत पाने के लिए काले जीरे को जला लें, इसका धुआँ सूंघने से फायदा होता है। कफ से पीड़ित है तो जीरे का 10-20 मिली काढ़ा पीने से लाभ होता है। मुंह के रंग में, मुंह के रोग में जीरा का सेवन फायदेमंद। मुंह के रोग, मुंह की बीमारी में पाँच ग्राम जीरे को पीसकर जल में मिला लें। इस जल में चंदन का चूर्ण ढाई ग्राम, इलायची एवं ढाई ग्राम फूली हुई फिटकरी का चूर्ण भी मिला लें। इसे छान लें। इस जल से कुल्ला कर, करने से मुंह के रोगों में लाभ होता है। अब खट्टी डकार आने पर भी आप जीरा का उपयोग कर सकते हैं। कुछ भी उल्टा सीधा खाने पर खट्टी डकार होना बहुत ही आम बात है। खट्टी डकार होने पर 200 मिली जल में 50 मिली जीरा डालकर काढ़ा बना ले, इसे गर्म करें। जब काढ़ा 50 मिली रह जाए तो उतार कर छान ले। इसमें काली मिर्च का चूर्ण 4 ग्राम, नमक 4 ग्राम डालकर पिएं। इससे खट्टी डकार आनी बंद हो जाती है। इसके साथ ही मल त्याग करने में परेशानी नहीं होती है। अब आपको और भी आगे बताएंगे कि एसिडिटी की समस्या में भी जीरा का आप सेवन कर सकते हैं। एसिडिटी एक आम परेशानी है। अगर आप भी एसिडिटी से परेशान हैं तो जीरा और धनिया के 120 ग्राम पेस्ट को साढ़े सात सौ पचास ग्राम घी में पकाएं। इसे रोज़ 10 से 15 ग्राम की मात्रा में सेवन करें। इससे एसिडिटी के साथ साथ पुराना कफ की समस्या, पित्त की बीमारी तथा भूख की कमी ठीक होती है।
भूख बढ़ाने के लिए भी जीरा का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। कई बार बीमार हो जाने पर या फिर अन्य कारणों से भूख की कमी हो जाती है। ऐसे में तीन ग्राम जीरे को तीन मिली नींबू के रस में भिगो लें। इसमें तीन ग्राम नमक मिलाकर सेवन करें, इससे भूख बढ़ती है। बुखार में भी जीरा का काढ़ा से गरारा करने पर भूख की कमी नहीं होती है। बुखार उतारने के लिए जीरा का इस्तेमाल कैसे करें वो भी हम बताएँगे। पाँच ग्राम जीरे के चूर्ण को 20 मिली कचनार की छाल के रस में मिला लें। इसे दिन में तीन बार लेने से बुखार उतरता है। पाँच से दस ग्राम जीरे के पेस्ट और इतना ही गुड़ लें। इन्हें खाकर गुनगुना पानी पिएं। इससे कपकपी और ठंड वाली बुखार खत्म होती है। भोजन में हरीतकी जीरा तथा गुड़ का प्रयोग करने से गंभीर बुखार भी ठीक हो जाती है। गाय के दूध में पाँच ग्राम जीरे को भिगो कर सुखा ले, इसका चूर्ण बना ले और इसमें मिश्री मिला लें। इसे दिन में तीन बार खाएं। इससे शारीरिक कमजोरी दूर होती है और गंभीर बुखार में आराम मिलता है। अब आपको और एक और भी काम की चीज़ बताएंगे, अपच को ठीक करने के लिए जीरा का सेवन। जीरे और धनिया के पेस्ट से पकाए हुए घी को सुबह शाम भोजन से आधा घंटा पहले खाया करें। इससे अपच और वात पित्त दोष में लाभ होता है। पेट में कीड़े होने पर जीरा के प्रयोग से लाभ। पेट में कीड़ा हो जाने पर भी जीरा का सेवन फायदेमंद होता है। इसके लिए दो चार ग्राम जीरा बीज के चूर्ण को एरंड तेल के साथ मिला लें। इसका सेवन करने से पेट के कीड़े निकल जाते हैं। इसी तरह पंद्रह ग्राम जीरे को चार चार सौ मिली पानी में उबालें। जब काढ़ा एक चौथाई बच जाए तो इसे 20 से 40 मिली मात्रा में सुबह शाम पिएं। इससे पेट के कीड़े मर जाते हैं। दांतों के रोग में जीरा का उपयोग। दांतों के रोग सभी को हो सकते हैं। अगर आपको भी दांत में दर्द की परेशानी है तो जीरा के इस्तेमाल से लाभ हो सकता है। काले जीरे का काढ़ा बनाकर कुल्ला करने से दांतों के दर्द से राहत मिलती है। नाक के खून बहने पर भी आप जीरा का प्रयोग कर सकते हैं। जीरा के पत्ते के रस को एक दो बूंद नाक में डालें, इससे नाक से बहने वाली खून बंद हो जाती है। दस्त यानी पैखाना रोकने के लिए जीरा का प्रयोग। दस्त में भी जीरा का सेवन करना बहुत ही फायदेमंद होता है। अगर किसी को दस्त हो रहा है तो उसे पाँच ग्राम जीरे को भून कर पीस लेना है। इसे दही या दही की लस्सी में मिलाकर सेवन करना है। दस्त में लाभ होता है, आराम मिलता है। बच्चों को दस्त होने पर जीरा का इस्तेमाल कैसे करें वो हम बताएंगे अभी। बच्चे प्राय दस्त से परेशान रहते हैं। जीरा का प्रयोग इससे इसमें भी बहुत लाभदायक होता है। इसके लिए जीरे को भून कर पीस लें। इसे एक चम्मच जल में घोल कर दिन में दो तीन बार पिलाएं। बच्चों को दस्त में फ़ायदा होगा।
पेचिश में जीरा का इस्तेमाल से लाभ। पेचिश की समस्या में भांग 100 ग्राम, सौंठ 20 ग्राम और जीरा 400 ग्राम को बारीक कूटकर छान लें। इस छने हुए चूर्ण की 100 खुराक बना लें। इसमें से एक एक खुराक सुबह और शाम को लें। इसे खाने से आधा घंटा पहले एक दो चम्मच दही के साथ सेवन करें। इससे पुरानी से पुरानी दस्त की बीमारी ठीक हो जाती है। इस दौरान दही, चावल, खिचड़ी, मट्ठा हल्का भोजन करना चाहिए। भुना हुआ जीरा कच्ची तथा भुनी हुई सौंफ को बराबर मिला लें। इसे एक एक चम्मच की मात्रा में दो या तीन घंटे के बाद ताज़े पानी के साथ सेवन करें। इससे मरोड़ के साथ होने वाला दस्त ठीक हो जाता है। अब हम लेडीज लोगों के लिए एक बहुत ही खास चीज़ बता रहे हैं कि स्तनों में दूध बढ़ाने के लिए जीरा का कैसे इस्तेमाल करेंगे। प्राय कई महिलाएँ माँ बनने के बाद स्तनों में दूध कम होने की शिकायत करती हैं। ऐसी समस्या में जीरे को घी में भूनकर आटे में मिला लें और लड्डू बना लें। इसे खाएँ, इससे दूध अधिक होती, होता है। घी में जीरा को सेंक ले, दाल में इस जीरे की कुछ अधिक मात्रा डालकर खाएँ, इससे माताओं के स्तनों में दूध की वृद्धि होती है। जीरे को घी में भूनकर हलवा बनाकर खिलाने से भी दूध में वृद्धि होती है। इसके अलावा बराबर बराबर मात्रा में सौंफ सवर्चल तथा जीरा के चूर्ण को छाछ के साथ नियमित रूप से सेवन करें, इससे भी फायदा होता है। बराबर बराबर मात्रा में शतावरी, चावल तथा जीरे के चूर्ण को गाय के दूध के साथ नियमित रूप से सेवन करें, इससे भी दूध बढ़ती है। दस बीस मिली जीरा के काढ़ा को मधु तथा दूध में मिला लें। इसे गर्भावस्था की शुरुआती अवस्था में महिलाओं को लेना चाहिए। दिन में एक बार लेने से गर्भवती महिलाएँ और गर्भस्थ शिशु का स्वास्थ्य सही रहता है। गर्भाशय की सूजन में जीरा से कैसे लाभ होगा, उस पर भी हम आपको बताएँगे। कई महिलाएँ गर्भाशय की सूजन से परेशान, परेशानी में रहती हैं। ऐसे में जीरा का प्रयोग फायदेमंद हो सकता है। काले जीरे का काढ़ा बना लें और इस काढ़ा में महिलाओं को बिठाएँ, इससे गर्भाशय की सूजन में लाभ होता है। आप काला जीरा के स्थान पर सफ़ेद जीरा का भी उपयोग में ला सकते हैं। ल्यूकोरिया में जीरा का कैसे फ़ायदा होगा वो बता रहे हैं। बहुत सारी महिलाएँ ल्यूकोरिया से ग्रस्त रहती हैं। इस बीमारी में जीरा का सेवन करने से आराम मिलता है। इसके लिए पाँच ग्राम जीरा के चूर्ण और मिश्री के दस ग्राम चूर्ण को मिला लें। इसे चावल के पानी के साथ सुबह और शाम सेवन करें, इससे फ़ायदा होता है। अब हम आपको बताएँगे कि जीरा आँख के आँख में किस तरह फ़ायदा करता है। सात ग्राम काले जीरे को आधा लीटर खोलते हुए जल में डालकर काढ़ा बना ले। इस पानी से आँखों को धोने से आँखों से पानी बहना बंद हो जाता है। काले जीरे के स्थान पर सफ़ेद जीरा भी आप ला सकते हैं और अपने आँखों की रोशनी को बढ़ा सकते हैं।
जीरा का प्रयोग कर बढ़ाएँ आँखों की रोशनी। तो उसके लिए सात ग्राम काले जीरे को आधा लीटर खोलते हुए जल में डालकर काढ़ा बना ले। इस पानी से आँखों को धोने से आँख की रोशनी बढ़ती है। काले जीरे के स्थान पर आप सफ़ेद जीरा भी ले सकते हैं। अब हम बताएँगे रतौंधी में भी आपको जीरा फायदेमंद होता है। वो कैसे? जीरा, आंवला तथा कपास के पत्तों को ठंडे पानी में पीस लें। इसे सिर पर 21 दिन तक बांधें। इससे रतौंधी में लाभ होता है। वात कफ विकार में जीरा के सेवन से फायदा। वात विकार के वात विकार के लिए बराबर बराबर भाग में गुड़ एवं जीरा के, के चूर्ण पाँच से दस ग्राम की मात्रा में को उष्णोदक के साथ सेवन करने से भी लाभ होता है। वात और कफ दोष के कारण बुखार है तो गुड़ अथवा मधु के साथ पाँच दस ग्राम जीरा के पेस्ट का सेवन करें। इसके बाद छाछ पी पीकर धूप में पसीना निकालने तक बैठे रहें। इससे वात कफ दोष वाला बुखार उतर जाता है। मलेरिया में जीरा के सेवन से कैसे लाभ होगा? मलेरिया बुखार के लिए करेले के 10 मिली रस में जीरे का 5 ग्राम चूर्ण मिला लें। इसे दिन में तीन बार पिलाने से लाभ होता है। चार ग्राम जीरा के चूर्ण को गुड़ में मिलाकर खाने से एक घंटा पहले लें। इससे मलेरिया और वात रोग ठीक होते हैं। आग से जलने पर जीरा का प्रयोग कैसे करेंगे? अगर किसी व्यक्ति का कोई अंग आग से जल गया है तो जीरे के पेस्ट को मदन फल तथा राल मिलाकर घी में पकाएँ। इससे आग से जलने वाले स्थान पर लगाएँ, इससे फायदा होता है। मूत्र रोग में जीरा के गुण और उससे लाभ। श्यामले जीरा का काढ़ा बना ले, इसमें 10 से 30 मिली मिश्री मिलाकर पीने से मूत्र रोग में लाभ होता है। बवासीर में जीरा का औषधीय प्रयोग। बवासीर में जब गुदा बाहर आकर सूज जाए तब काले जीरे को पानी में उबाल ले। इस पानी से मस्से को सेके, इससे बवासीर में फायदा होता है। इसी तरह पाँच ग्राम सफ़ेद जीरे को पानी में उबाल लें। जब पानी एक चौथाई बच जाए तो उसमें मिश्री मिला कर सुबह और शाम पिए। इससे बवासीर में होने वाला दर्द और सूजन ठीक होता है। श्यामले रंग वाले जीरे को पानी में पीसकर बवासीर के मस्सों पर लेप करें, इससे भी बवासीर में लाभ होता है। लकवा या पैरालिसिस में जीरा के क्या फायदे, क्या गुण है वो बताएँगे आपको। शरीर के निचले भाग में लकवा मारने पर जीरा को पीस कर लगाएँ, इससे फायदा हो सकता है। मकड़ी का विष उतारने के लिए जीरा का उपयोग कैसे करेंगे वो भी हम बता रहे हैं आपको। सौंठ और जीरे को पानी के साथ पीस कर लगाने से मकड़ी का विष उतरता है।
अब आपको हम एक और सा चीज़ बताएंगे, कुत्ते के काटने पर जीरा की औषधीय प्रयोग से फ़ायदा। किसी व्यक्ति को कुत्ता काट ले तो उसे बहुत परेशानी होना, परेशान होना पड़ता है। कुत्ते के काटने पर उसके दांतों की विष से व्यक्ति को रेबीज होने की संभावना रहता है। ऐसे में चार ग्राम जीरा और चार ग्राम काली मिर्च को घोंट कर छान लें। इसे सुबह और शाम पिलाने से कुत्ते का विष में लाभ मिलता है। बिच्छू का विष उतारने के लिए जीरा का इस्तेमाल कैसे करें? बिच्छू के काटने पर जीरे और नमक को पीसकर घी और शहद में मिला लें। इसे थोड़ा सा गर्म कर लें। इसे बिच्छू के डंक वाले स्थान पर लगाएं, बिच्छू का विष उतर जाता है। जीरा में घी एवं सेंधा नमक मिलाकर कट पीस लें। इसे बहुत महीन पेस्ट बनाकर थोड़ा गर्म कर लें। इसे बिच्छू के काटने वाले स्थान पर लेप करें, इससे दर्द में आराम मिलता है। अब हम आपको बताएं जीरा कहाँ उगाया जाता है। जीरे की खेती पूरे भारत में की जाती है, खासकर उत्तर प्रदेश, राजस्थान और पंजाब में जीरा की खेती बहुत अधिक मात्रा में की जाती है। कृष्ण एवं श्यामला जीरा, काला जीरा की खेती गढ़वाल, कुमाऊं, कश्मीर, अफगानिस्तान और बलूचिस्तान में होती है। यहाँ जीरा 2000 से 3400 मीटर की ऊंचाई तक पाया जाता है। तो आज का ये जानकारी कैसा लगा, कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल में अपनी राय दें। आपका दिन शुभ रहे। Thanks audience, thanks listener. Welcome to robust news. Robust news में आपका स्वागत है। इसके आज जो हम दिखाएंगे वो है काली मिर्च। तो ब्लॉग पर बने रहेंगे। काली मिर्च का भोजन में प्रयोग करने से भी आपको बहुत लाभ मिलता है। उदाहरण के लिए ठंड के दिनों में बनाए जाने वाले सभी पकवानों में काली मिर्च का उपयोग किया जाता है ताकि ठंड और गले की बीमारियों से रक्षा हो सके। काली मिर्च नपुंसकता, रजोरोध यानी मासिक धर्म के न आने, चर्म रोग, बुखार तथा कुष्ठ रोग आदि में लाभकारी है। आंखों के लिए यह विशेष हितकारी होता है।
जोड़ों का दर्द, गठिया, लकवा एवं खुजली आदि में काली मिर्च में पकाए तेल की मालिश करने से बहुत लाभ होता है। विभिन्न रोगों में इसका उपयोग होता है। तो चलिए हम कुछ विधि बताएंगे। सिर दर्द दूर करने करे काली मिर्च का सेवन। एक काली मिर्च को सुई की नोक पर लगाकर उसे दीपक में जला ले। उसमें से निकलने वाले धुएं को सूंघने से सिर दर्द में आराम होता है। इससे हिचकी भी बंद होती है। भृंगराज के इस रस अथवा चावलों के पानी के साथ काली मिर्च को पीसकर माथे पर लेप करने से आधी सीसी का दर्द यानी माइग्रेन भी ठीक होता है। सिर के जुएं यानी डेंड्रफ और रूसी भगाए काली मिर्च का प्रयोग।
तो बालों में जूं हो जाने पर 10 से 12 सीताफल के बीज और 5-6 काली मिर्च को पीस कर सरसों के तेल में मिला लें। इसे रात में सोने से पहले बालों की जड़ों में लगा लें। सुबह बाल धोकर साफ कर लें, जूं नष्ट हो जाएगी। सिर के बाल यदि झड़ते हों तो काली मिर्च को प्याज व नमक के साथ पीस कर लगाने से लाभ होता है। बालों से जूं निकालने के घरेलू नुस्खे। खांसी जुकाम दूर करे काली मिर्च का सेवन। काली मिर्च के दो ग्राम चूर्ण को गर्म दूध तथा मिश्री के साथ पी लेने अथवा इसके साथ दाने निगलने से जुकाम तथा खांसी में लाभ होता है। 50 ग्राम दही, 15 से 20 ग्राम गुड़ और एक डेढ़ ग्राम काली मिर्च चूर्ण को मिला लें। इसे दिन में तीन चार बार सेवन करने से जुकाम में लाभ होता है। आँखों की बीमारी में फायदेमंद होता है काली मिर्च में ब्लैक पेपर। काली मिर्च को दही के साथ पीस कर आँखों में काजल की तरह लगाने से रतौंधी में लाभ होता है। इसे अत्यंत सावधानी पूर्वक बाहर बाहर ही लगाएँ। आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए रोजाना सुबह आधा से एक ग्राम तक काली मिर्च में एक चम्मच घी तथा आवश्यकता अनुसार मिश्री मिलाकर बांटें। बाद में दूध पिएँ, इससे आँखों की बीमारी में लाभ होता है। आँखों की पलकों पर अगर फुंसी हो जाए तो काली मिर्च को पानी में घिस कर लेप करने से फुंसी पककर फूट जाती है। काली मिर्च के आधे ग्राम चूर्ण को एक चम्मच देसी घी में मिलाकर खाने से अनेक प्रकार के नेत्र रोगों का नेत्र रोगों का खात्मा होता है। दांत दर्द में दिलाए काली मिर्च का इस्तेमाल। काली मिर्च के एक दो ग्राम चूर्ण को तीन चार जामुन या अमरूद के पत्तों या पोस्त पोस्त दानों के साथ पीस ले। इससे कुल्ला करने से दांत दर्द ठीक होता है। गले के दर्द व आवाज़ बैठ जाने पर भी यह प्रयोग लाभप्रद है। सेंधा नमक, काली मिर्च, शहद तथा नींबू के रस को मिलाकर तालू पर लेप करने से मुँह के छाले में लाभ होता है। दम्मा खांसी में किस तरह से इसका इलाज होता है, अब हम वो बताएँगे। दो तीन ग्राम काली मिर्च चूर्ण को शहद और घी असमान मात्रा में मिला ले। इसे सुबह शाम चाटने से सर्दी, सामान्य खांसी, दम्मा और सीने का दर्द मिटता है। इससे फेफड़ों में जमा कफ निकल जाता है। 200 मिली गाय के दूध में दो ग्राम काली मिर्च चूर्ण को पकाकर पिलाने से दम्मा खांसी में लाभ होता है। यदि खांसी बार बार उठती हो, भोजन निगलने में कष्ट हो तो दिन में दो तीन बार काली मिर्च के हल्के काढ़े से कुल्ला करें। काली मिर्च चूर्ण दो भाग, पीपल चूर्ण दो भाग, अनार की छाल चार भाग तथा जौ एक भाग का चूर्ण बना ले। इसमें आठ भाग गुड़ मिलाकर एक एक ग्राम की गोली बना ले। इसे दिन में तीन बार सेवन करने से गले का दर्द, कष्टदायक खांसी में लाभ होता है। गले की खराश व खांसी में दो तीन काली मिर्च मुँह में रखकर चूसने मात्र से लाभ होता है। दस्त रोकने के लिए काली मिर्च का प्रयोग किस तरह से करें, अब हम उसके बारे में जानकारी देंगे। एक भाग काली मिर्च की चूर्ण तथा एक भाग भुनी हींग को अच्छी तरह खरल कर लें। इसमें दो भाग शुद्ध देसी कपूर मिलाकर 125 मिलीग्राम की गोलियाँ बना लें। इसे आधे घंटे के अंदर से एक एक गोली देने से हैजे की शुरुआती यानी प्रथम अवस्था में लाभ होता है। काली मिर्च की चूर्ण एक ग्राम तथा भुनी हींग एक ग्राम को अच्छी तरह खरल कर लें। इसमें तीन ग्राम अफीम मिलाकर, तीन ग्राम अफीम मिलाकर शहद में घोटकर बारह बारह गोलियाँ बना ले। एक एक गोली एक एक घंटे के अंदर से अंतर अं, अंतर में दें। बहुत समय तक ना दें। इससे पेचिश में भी अत्यंत लाभ होता है। अफीम मिले होने के कारण इसका प्रयोग सावधानी से करें। काली मिर्च चूर्ण एक दो ग्राम, हींग एक एक बटे चार ग्राम तथा अफीम एक सौ मिलीग्राम, एक सौ मिग्रा को मिला लें। इसे जल या शहद के साथ सुबह, दोपहर तथा साय सेवन करने से पेचिश में लाभ होता है। पेट के रोगों में किस तरह फायदेमंद होता है काली मिर्च, चलिए उस पर हम आपको जानकारी देंगे। दो तीन ग्राम काली मिर्च चूर्ण को एक कप छाछ के साथ सुबह खाली पेट लेने से पेट के कीड़े निकल जाते हैं। आठ दस काली मिर्च को पाँच सात ग्राम शिरीष के पत्तों के साथ पीस कर छान लें। इसे पीने से गैस के कारण होने वाले पेट दर्द और पेट फूलने में आराम मिलता है। एक कप पानी में आधा नींबू निचोड़ लें। इसमें पाँच छः काली मिर्च का चूर्ण मिलाकर भोजन के बाद सुबह शाम पीने से पेट की गैस, भूख का घटना बढ़ना आदि में लाभ होता है। काली मिर्च के चूर्ण के साथ बराबर भाग सौंठ, पीपा, पिपली, जीरा और सेंधा नमक मिला लें। एक एक ग्राम की मात्रा में भोजन के बाद गर्म जल के साथ लेने से अपच तथा बदहजमी में लाभ होता है। काली मिर्च, सौंठ, पीपल तथा हरड़ चूर्ण मिलाकर, हरड़ का चूर्ण मिलाकर शहद के साथ देने से अथवा इसके काढ़े को पीने से अपच तथा पेट की गैस में लाभ होगा।
बवासीर में किस तरह से काली मिर्च फ़ायदा करता है, अब हम उस पर भी आपको जानकारी देंगे। दो ग्राम काली मिर्च चूर्ण, एक ग्राम भुना जीरा, पंद्रह ग्राम शहद या शक्कर को मिला ले, दो बार छाछ के साथ या गर्म जल के साथ सेवन करने से बवासीर में लाभ होता है। काली मिर्च चूर्ण 25 ग्राम, भुना जीरा चूर्ण 35 ग्राम और शुद्ध शहद 180 ग्राम को मिला ले, इसे अवलेह यानी चटनी बनाकर रखें। इस अवलेह यानी चटनी को तीन से छः ग्राम की मात्रा में दिन में तीन बार सेवन करें, इससे बवासीर में फ़ायदा होता है। काली मिर्च और जीरे के मिश्रण के साथ तीन चार मास तक सेवन करते रहने से बवासीर में आराम मिलता है। इससे कमजोरी या वृद्धावस्था के कारण हुए बवासीर का गुदभ्रंश यानी कांच निकलना ठीक होते हैं। इससे पाचन व जठराग्नि ठीक रहती है। कब्ज और पेट की गैस में भी यह प्रयोग लाभप्रद है। एक ग्राम काली मिर्च चूर्ण को शहद के साथ दिन में तीन बार प्रयोग करें, इससे गुदा का बाहर निकलना बंद हो जाता है। पेशाब संबंधी बीमारी में काली मिर्च किस तरह फ़ायदा है करेगा वो हम बताएँगे। एक काली मिर्च और बराबर मात्रा में खीरा या ककड़ी के बीज को 10-15 मिली पानी के साथ पीस ले। इसमें मिश्री मिलाकर छान कर पिलाए। इससे पेशाब में जलन तथा पेशाब में दर्द आदि की परेशानी में लाभ होता है। नपुंसकता दूर करे काली मिर्च। चलिए एक गिलास दूध में आठ दस काली मिर्च को डाल लें। इसे अच्छी तरह उबाल कर सुबह शाम नियम पूर्वक सेवन करने से वीर्य विकार ठीक होता है। गर्मी के मौसम में मात्रा कम की जा सकती है। घाव सुखाने में भी काली मिर्च का इस्तेमाल होता है। चलिए काली मिर्च को पानी में पीस कर फोड़े, फुंसी व सूजन पर लेप करने से घाव सूख जाता है। इससे घाव जल्दी भर जाते हैं और सूजन दूर होती है। हिस्टीरिया में फायदेमंद मिर्च का प्रयोग। तीन ग्राम वच चूर्ण में एक ग्राम काली मिर्च का चूर्ण मिला ले। इसे खट्टी दही के साथ सुबह खाली पेट सेवन करने से हिस्टीरिया में लाभ होता है। चेहरे के लकवा में किस तरह से काली मिर्च का इस्तेमाल किया जाता है। अर्दित रोग यानी फेशियल पैरालिसिस में चेहरे के अंगों में लकवा मार देता है। यदि जीभ में जकड़न हो तो मिर्च के चूर्ण को जीभ पर घिसने से लाभ होता है। काली मिर्च चूर्ण को किसी भी वातशामक तेल में मिला ले। इसे लकवाग्रस्त अंग पर मालिश करने से बहुत लाभ होता है।
कमजोरी दूर करेगा, शारीरिक ताकत बढ़ाएगा। वो कैसे कमजोरी, आलस, उदासीनता आदि दूर करने के लिए काली मिर्च के चार पाँच दाने, सौंठ, दालचीनी, लौंग और इलायची थोड़ी थोड़ी मात्रा में मिला ले, इसे चाय की तरह उबाल ले। इसमें दूध और शक्कर मिलाकर पीने से लाभ होता है। बुखार में किस तरह काली मिर्च का इस्तेमाल करते हैं उस पर हम आपको बताएंगे। एक से तीन ग्राम काली मिर्च चूर्ण में आधा लीटर पानी और 20 ग्राम मिश्री मिलाकर आठवां भाग शेष रहने तक उबाल कर काढ़ा बना ले। इसे सुबह, दोपहर तथा शाम पिलाने से साधारण बुखार यानी वायरल फीवर में लाभ होता है। पाँच दाने काली मिर्च, अजवाइन एक ग्राम और हरी गिलोय दस ग्राम सबको 250 मिली पानी में पीस छान कर पिलाने से तेज बुखार में लाभ होता है। एक ग्राम काली मिर्च चूर्ण को शहद के साथ दिन में तीन बार सेवन करने से गैस के कारण होने वाला बुखार तथा पेट दर्द दूर होता है। काली मिर्च के नुकसान क्या होते हैं, अब उन पर भी आप थोड़ा सा ध्यान देंगे। इन रोगों की अवस्था में काली मिर्च का उपयोग नहीं करना चाहिए। घाव, एसिडिटी, खूनी बवासीर, गर्भावस्था की अवस्था। तो आपको कैसी जानकारी लगा, कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में अपनी राय दें। आपका दिन शुभ रहे। Thanks audience, thanks listener.
Welcome to robust news. Robust news में आपका स्वागत है। एक बार हम आपको बताते चले कि मात्र फल ही नहीं, जामुन स्वास्थ्य को पहुंचाता है इतने सारे लाभ। जम्बू जामगाछ, जम्बू और जम्बू भावल, ये सभी जामुन के ही नाम है। बारिश का मौसम शुरू होते ही पेड़ों पर जामुन पकने लगता है। जामुन का पेड़ बहुत ऊंचा होता है, इसकी छाल सफेद होती है। बैसाख मास में इसमें मंजरियां आती हैं, बाद में फल लगते हैं। इसके वृक्ष पूरे भारत में पाए जाते हैं, परंतु शुष्क स्थानों पर यह वृक्ष नहीं उगता। जामुन कई तरह का होता है। जंगली जामुन का फल खट्टा और छोटा होता है।
तेजी से बढ़ सकता है, जो डायबिटीज पेशेंट के लिए खतरनाक हो सकता है। अब प्याज का पानी बनाने की सामग्री क्या है, उसके लिए मैं थोड़ा तरीका बता रहा हूँ। दो कटा हुआ प्याज लीजिए, एक कप पानी लीजिए, एक चम्मच नींबू का रस लीजिए, एक चुटकी सेंधा नमक लीजिए। इसको बनाने का तरीका बहुत आसान है। सभी सामग्री को लेकर ब्लेंडर में पीस लें, फिर इसमें नींबू का रस और सेंधा नमक मिलाएं। नमक प्याज के तीखेपन को कम करने में मदद करता है। आप चाहें तो चुटकी भर नमक और थोड़ा सा शहद मिलाकर भी पी सकते हैं।
Welcome to robust news. Robust news में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे लहसुन का। तो लहसुन के, लहसुन प्याज की जाति की वनस्पति है। इस वनस्पति में एक तीव्र गंध होती है, जिसके कारण इसे एक औषधि का दर्जा दिया गया है। दुनिया भर में लहसुन का उपयोग मसाले, चटनी, सॉस, अचार तथा दवाओं के तौर पर किया जाता है। लहसुन का उष्मांक 145 है। वैज्ञानिक नाम है ओलियम सैटिवम। संस्कृत में नाम है लहसुन, अंग्रेजी में नाम है गार्लिक। लहसुन के छह फायदे आपको हम बताएंगे। सांस के विकार में, पाचन के विकार में और उच्च रक्तचाप में, हृदय रोग में, हार्ट प्रॉब्लम में, कैंसर में और त्वचा का विकार में। तो बने रहेंगे चैनल पर। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट में अपनी राय दें और हमारे बताए हुए एक्सपेरिमेंटल आइडियाज़ को आप ज़रूर सुने, जानें, आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। लहसुन दमा के रोगियों के लिए अत्यंत लाभदायक साबित हो सकता है। सांस आसानी से चले, इसलिए लहसुन की एक पंखुड़ी गर्म करके नमक के साथ खाएं। दमा कम होने के लिए एक प्याली गर्म पानी में दो चम्मच शहद और दस बूंद लहसुन का रस लीजिए। सोने से पूर्व लहसुन की तीन पंखुड़ियाँ दूध में उबालकर लेने से रात रात में दमा की तकलीफ काफ़ी हद तक कम हो सकती है। दमा से आराम पाने के लिए एक लहसुन बारीक पीस कर 120 मिली मोल्ट विनेगर में डालकर उबाल लीजिए। ठंडा होने के बाद छान कर उतनी ही मात्रा में शहद मिलाकर तैयार करें। यह रसायन दो चम्मच मेथी के अर्क के साथ सोने से पूर्व लें। निमोनिया में आराम पाने के लिए एक लीटर पानी में एक ग्राम लहसुन और एक सौ दो सौ पचास मिली दूध डालकर उबाले। एक चौथाई होने तक उबालते रहे। यह दूध में यह दूध में तीन दिन में तीन बार लें। क्षय रोग में आराम पाने के लिए लहसुन दूध में उबाल कर लेना चाहिए, एक ऐसा आयुर्वेद में बताया गया। अब हम बताएंगे पाचन विकार। लहसुन शरीर के विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है। पाचन रस का स्रोत अच्छा करता है, जिससे आंतों की सर्पिल हलचल में गति मिलती है। किसी भी पाचन विकार में लहसुन का दूध या पानी के साथ अर्क लिया जा सकता है। आंतों के जीवाणु संक्रमण में लहसुन के इस्तेमाल से फायदा मिलता है। यह कृमिनाशक भी है और हर रोज लहसुन के दो गांठें खाने से अत्यंत लाभ प्राप्त होता है। कोलाइटिस पेचिश में लहसुन की एक कैप्सूल काफ़ी है। पेट की सभी रोगों से राहत पाने के लिए लहसुन का एक लहसुन एक हिस्सा सेंधा नमक और घी में भुना हुआ हींग एक चौथाई हिस्सा अदरक के रस के साथ लेने से बहुत लाभ मिलता है। अब हम बात करेंगे उच्च रक्तचाप वालों के लिए।
लहसुन के उचित उपयोग से रक्त वाहिकाओं के ऊपर आने वाला दबाव और तनाव कम हो हो जाता है। नाड़ी और हृदय के कंपन की गति कम होती है। उच्च रक्तचाप के उपचार के लिए लहसुन तेल की छह बूंदें चार चम्मच पानी के साथ दो बार लें। बढ़ा हुआ रक्तचाप कम करने के लिए लहसुन, पुदीना, जीरा, धनिया, काली मिर्च और सेंधा नमक से बनी हुई चटनी का सेवन करना चाहिए। अब हम बात करेंगे हृदय रोग रोगियों के लिए। लहसुन के नियमित सेवन से रक्त वाहिका में जमा हुआ कोलेस्ट्रॉल आसानी से निकलने में मदद होती है और दिल का दौरा आने की संभावना कम होती है। यदि किसी को दिल का दौरा आने की संभावना है तो उसे प्रतिदिन पाँच छः पंखुड़ियाँ अवश्य लेनी चाहिए। दूध के साथ लहसुन लेने।
Welcome to robust news. Robust news में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम जिस चीज़ की जानकारी देंगे वो बहुत ही साधारण सा चीज़ है और इसके बहुत ही सारे इसके फ़ायदे हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट में अपनी राय दें और चैनल को लाइक करना ना भूलें। वो है जीरा। आप सभी सब्जी में खाते हैं तो जीरा, लेकिन इसके बारे में जानते होंगे शायद ही ये नहीं जानते होंगे जो हम बताने की कोशिश करेंगे। और जो लेबोरेटरी साइंस कहती है हम उस पर आज बात करेंगे कि साइंस इस बारे में क्या कहता है और कैसे इसके फ़ायदे हैं। जीरा के बिना शायद ही कोई सब्जी बनाई जाती होगी। जब भी कोई सब्जी बनाई जाती है तो सबसे पहले जीरा का छौंक ही लगाया जाता है। आप भी जीरा का उपयोग करते होंगे और केवल इतना ही जानते होंगे कि जीरा का प्रयोग सब्जी में किया जाता है। यह नहीं जानते होंगे कि जीरा के प्रयोग से कई बीमारियों का इलाज भी किया जा सकता है, नहीं बीमारियों का उपचार भी किया जा सकता है। जी हाँ, आयुर्वेदिक आयुर्वेद में जीरा को एक बहुत ही फायदेमंद औषधि बताया गया है और यह भी बताया गया है कि कैसे जीरा का सेवन कर अनेक रोगों की रोकथाम करने में मदद मिल सकती है। इसी वजह से हम आज जीरा के खेत से लेकर के लेबोरेटरी साइंस तक के बारे में इस पर जानकारी देंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो कृपया आप चैनल को सब्सक्राइब करें। जीरा क्यूमिन सीड्स इन हिंदी एक मसाला है। आयुर्वेद के अनुसार जीरा तीन तरह का होता है, जो ये है काला जीरा, केरम कार्विलिन, सफ़ेद जीरा, क्यूमिनम साइमिनियम लिन, अरण्य जीरा यानी जंगली जीरा, सेंट्राथेरम एंथेलमिनिटिकम लिंक कुंटची। सफ़ेद जीरा से सभी लोग परिचित हैं क्योंकि इसका प्रयोग मसाले के रूप में किया जाता है। श्यामले रंग का जीरा यानी कृष्ण जीरा भी सफ़ेद जीरा की तरह ही होता है। दोनों में इतनी समानता होती है कि भेद करना मुश्किल हो जाता है, लेकिन श्यामले रंग का जीरा सफ़ेद जीरा से महंगा होता है। इसके फूल सफ़ेद रंग के छत्रकों में लगते हैं, जो पकने पर फलों में बदल जाते हैं। इसका पौधा 60 से 90 सेंटीमीटर और सीधा होता है। इसके फूल गहरे नीले या बैंगनी रंग के होते हैं। इसके फल 4.5 से 6 mm लंबे बेलनाकार होते हैं। इसका रंग भूरा और काला होता है। इसमें तीखी गंध होती है। जीरा के पौधे में फूल और फल जून से अगस्त में आता है। अन्य भाषाओं में जीरा के नाम, जीरा कॉल इन डिफरेंट लैंग्वेजेस। सफ़ेद जीरा का वानस्पतिक नाम क्यूमिनम साइमिनम है, लेकिन इसे अन्य नामों से भी जाना जाता है। हिंदी में जीरा, सादा जीरा, साधारण जीरा, सफ़ेद जीरा कहते हैं। उर्दू में जीरा कहते हैं। इंग्लिश में कॉमन क्रावे क्यूमिन यानी जीरा, अजा, अजाजी जरन दीर्घा जीरा। अब बंगाली में कहते हैं सादा जीरे या जीरे। मराठी में कहते हैं जिर्रे, पांडरे जिर्रे। गुजराती में कहते हैं जीरू साकनू जिर्रू। संस्कृत में कहते हैं जीरेगे, विलिय जीरेगे, विलिय जीरगे। तेलुगु में कहते हैं जिलकारा, जिलकारा, जिलकरर। तमिल में कहते हैं सिरागम। मलयालम में कहते हैं जीराकम और नेपाली में कहते हैं जीरा। पर्शियन यानी कि फारसी में कहते हैं जीरे सफ़ेद। इसी तरह काला जीरा, ब्लैक जीरा का वानस्पतिक नाम केरम कार्बिलिन है और इसे इन नामों से भी जाना जाता है। चलिए, ये तो हुआ इनके नाम। जीरा के फायदे और उपयोग बताएँगे हम। आप मसाले के अलावा जीरा का औषधीय प्रयोग भी कर सकते हैं। या जीरा के इस्तेमाल की मात्रा और विधियों की जानकारी हम देंगे। जूं यानी कि सिर पे जो लीक होते हैं उसको ख़त्म करने के लिए जीरा का प्रयोग कैसे करें। जूं या लीक से बहुत लोग परेशान रहते हैं, खासकर महिलाएं जू से अधिक परेशान रहती है। जू से निजात पाने के लिए जीरा बीज के चूर्ण लें, इसे नींबू के रस के साथ मिलाकर सिर पर लेप करें, इससे जूं मर जाती है। खुजली में फायदेमंद जीरा का इस्तेमाल। खुजली के छुटकारा पाने के लिए 40 ग्राम जीरा और 20 ग्राम सिंदूर लें, इसे 320 मिली कड़वे तेल में पका कर लगाएं, खुजली में लाभ होगा। हिचकी में फायदेमंद जीरा का सेवन। हिचकी की परेशानी में 5 ग्राम जीरा को घी में मिला कर मिला लें और इसे चिल्लम में डालकर धूम्रपान करें, इससे हिचकी बंद हो जाती है।
हिचकी में फायदे। मुंह से बदबू आने पर जीरा का प्रयोग करें। वो कैसे, अब मैं वो बता रहा हूँ। जीरा तथा सेंधा नमक, जीरा तथा सेंधा नमक के चूर्ण का दिन में दो बार सेवन करें। इससे मुंह में आने वाली बदबू ठीक होती है। मुंह से बदबू आने पर गोरखमुंडी से लाभ। मतली और उल्टी में, मतली और उल्टी में यानी उल्टी और मतली में जीरा के प्रयोग से फायदा वो कैसे होगा, चलिए। मतली और उल्टी की परेशानी में जीरे को रेशमी कपड़े में लपेट लें, इसकी बत्ती बना लें और इसका धुआं नाक में सूंघें, इससे फायदा होता है। सौ वर्चल नमक, जीरा, शर्करा तथा मरीच का बराबर बराबर भाग दो ग्राम का चूर्ण बना लें। इसमें चार ग्राम मधु मिलाकर दिन में तीन चार बार सेवन करें, इससे मतली और उल्टी रुकती है। जीरा का उपयोग कर सर्दी जुकाम से राहत। सर्दी जुकाम या पुरानी सर्दी से राहत पाने के लिए काले जीरे को जला लें, इसका धुआं सूंघने से फायदा होता है। कफ से पीड़ित है तो जीरे का 10-20 मिली काढ़ा पीने से लाभ होता है। मुंह के रंग में, मुंह के रोग में जीरा का सेवन फायदेमंद। मुंह के रोग, मुंह की बीमारी में पाँच ग्राम जीरे को पीसकर जल में मिला लें। इस जल में चंदन का चूर्ण ढाई ग्राम, इलायची एवं ढाई ग्राम फूली हुई फिटकरी का चूर्ण भी मिला लें। इसे छान लें। इस जल से कुल्ला कर, करने से मुंह के रोगों में लाभ होता है। अब खट्टी डकार आने पर भी आप जीरा का उपयोग कर सकते हैं। कुछ भी उल्टा सीधा खाने पर खट्टी डकार होना बहुत ही आम बात है। खट्टी डकार होने पर 200 मिली जल में 50 मिली जीरा डालकर काढ़ा बना ले। इसे गर्म करें। जब काढ़ा 50 मिली रह जाए तो उतार कर छान ले। इसमें काली मिर्च का चूर्ण चार ग्राम, नमक चार ग्राम डालकर पिएं। इससे खट्टी डकार आनी बंद हो जाती है। इसके साथ ही मल त्याग करने में परेशानी नहीं होती है। अब आपको और भी आगे बताएंगे कि एसिडिटी की समस्या में भी जीरा का आप सेवन कर सकते हैं। एसिडिटी एक आम परेशानी है। अगर आप भी एसिडिटी से परेशान हैं तो जीरा और धनिया के 120 ग्राम पेस्ट को साढ़े सात सौ पचास ग्राम घी में पकाएं। इसे रोज़ 10 से 15 ग्राम की मात्रा में सेवन करें। इससे एसिडिटी के साथ साथ पुराना कफ की समस्या, पित्त की बीमारी तथा भूख की कमी ठीक होती है। भूख बढ़ाने के लिए भी जीरा का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। कई बार बीमार हो जाने पर या फिर अन्य कारणों से भूख की कमी हो जाती है। ऐसे में तीन ग्राम जीरे को तीन मिली नींबू के रस में भिगो लें। इसमें तीन ग्राम नमक मिलाकर सेवन करें। इससे भूख बढ़ती है। बुखार में भी जीरा का काढ़ा से गरारा करने पर भूख की कमी नहीं होती है।
बुखार उतारने के लिए जीरा का इस्तेमाल कैसे करें वो भी हम बताएँगे। पाँच ग्राम जीरे के चूर्ण को 20 मिली कचनार की छाल के रस में मिला लें। इसे दिन में तीन बार लेने से बुखार उतरता है। पाँच से दस ग्राम जीरे के पेस्ट और इतना ही गुड़ लें। इन्हें खाकर गुनगुना पानी पिएँ। इससे कपकपी और ठंड वाली बुखार खत्म होती है। भोजन में हरित की जीरा तथा गुड़ का प्रयोग करने से गंभीर बुखार भी ठीक हो जाती है। गाय के दूध में पाँच ग्राम जीरे को भिगो कर सुखा ले, इसका चूर्ण बना ले और इसमें मिश्री मिला लें। इसे दिन में तीन बार खाएँ, इससे शारीरिक कमजोरी दूर होती है और गंभीर बुखार में आराम मिलता है। अब आपको एक और भी काम की चीज़ बताएँगे, अपच को ठीक करने के लिए जीरा का सेवन। जीरे और धनिया के पेस्ट से पकाए हुए घी को सुबह शाम भोजन से आधा घंटा पहले खाया करें। इससे अपच और वात पित्त दोष में लाभ होता है। पेट में कीड़े होने पर जीरा के प्रयोग से लाभ। पेट में कीड़ा हो जाने पर भी जीरा का सेवन फायदेमंद होता है। इसके लिए दो चार ग्राम जीरा बीज के चूर्ण को एरंड तेल के साथ मिला लें। इसका सेवन करने से पेट के कीड़े निकल जाते हैं। इसी तरह पंद्रह ग्राम जीरे को चार चार सौ मिली पानी में उबालें। जब काढ़ा एक चौथाई बच जाए तो इसे 20 से 40 मिली मात्रा में सुबह शाम पिएं। इससे पेट के कीड़े मर जाते हैं। दांतों के रोग में जीरा का उपयोग। दांतों के रोग सभी को हो सकते हैं। अगर आपको भी दांत में दर्द की परेशानी है तो जीरा के इस्तेमाल से लाभ हो सकता है। काले जीरे का काढ़ा बनाकर कुल्ला करने से दांतों के दर्द से राहत मिलती है। नाक के खून बहने पर भी आप जीरा का प्रयोग कर सकते हैं। जीरा के पत्ते के रस को एक दो बूंद नाक में डालें, इससे नाक से बहने वाली खून बंद हो जाती है। दस्त यानी पैखाना रोकने के लिए जीरा का प्रयोग। दस्त में भी जीरा का सेवन करना बहुत ही फायदेमंद होता है। अगर किसी को दस्त हो रहा है तो उसे पाँच ग्राम जीरे को भून कर पीस लेना है। इसे दही या दही की लस्सी में मिलाकर सेवन करना है। दस्त में लाभ होता है, आराम मिलता है। बच्चों को दस्त होने पर जीरा का इस्तेमाल कैसे करें वो हम बताएँगे अभी। बच्चे प्राय दस्त से परेशान रहते हैं। जीरा का प्रयोग इससे, इसमें भी बहुत लाभदायक होता है। इसके लिए जीरे को भून कर पीस लें। इसे एक चम्मच जल में घोल कर दिन में दो तीन बार पिलाएं। बच्चों को दस्त में फायदा होगा। पेचिश में जीरा का इस्तेमाल से लाभ। पेचिश की समस्या में भांग 100 ग्राम, सौंठ 20 ग्राम और जीरा 400 ग्राम को बारीक कूटकर छान लें। इस छने हुए चूर्ण की 100 खुराक बना लें। इसमें से एक एक खुराक सुबह और शाम को लें। इसे खाने से आधा घंटा पहले एक दो चम्मच दही के साथ सेवन करें। इससे पुरानी से पुरानी दस्त की बीमारी ठीक हो जाती है। इस दौरान दही, चावल, खिचड़ी, मट्ठा हल्का भोजन करना चाहिए।
भुना हुआ जीरा कच्ची तथा भुनी हुई सौंफ को बराबर मिला लें। इसे एक एक चम्मच की मात्रा में दो या तीन घंटे के बाद ताज़े पानी के साथ सेवन करें। इससे मरोड़ के साथ होने वाला दस्त ठीक हो जाता है। अब हम लेडीज़ लोगों के लिए एक बहुत ही खास चीज़ बता रहे हैं कि स्तनों में दूध बढ़ाने के लिए जीरा का कैसे इस्तेमाल करेंगे। प्राय कई महिलाएँ माँ बनने के बाद स्तनों में दूध कम होने की शिकायत करती हैं। ऐसी समस्या में जीरे को घी में भूनकर आटे में मिला लें और लड्डू बना लें। इसे खाएँ, इससे दूध अधिक होती, होता है। घी में जीरा को सेंक ले, दाल में इस जीरे की कुछ अधिक मात्रा डालकर खाएँ, इससे माताओं के स्तनों में दूध की वृद्धि होती है। जीरे को घी में भूनकर हलवा बनाकर खिलाने से भी दूध में वृद्धि होती है। इसके अलावा बराबर बराबर मात्रा में सौंफ सवर्चल तथा जीरा के चूर्ण को छाछ के साथ नियमित रूप से सेवन करें, इससे भी फायदा होता है। बराबर बराबर मात्रा में शतावरी, चावल तथा जीरे के चूर्ण को गाय के दूध के साथ नियमित रूप से सेवन करें, इससे भी दूध बढ़ती है। दस बीस मिली जीरा के काढ़ा को मधु तथा दूध में मिला लें। इसे गर्भावस्था की शुरुआती अवस्था में महिलाओं को लेना चाहिए। दिन में एक बार लेने से गर्भवती महिलाएँ और गर्भस्थ शिशु का स्वास्थ्य सही रहता है। गर्भाशय की सूजन में जीरा से कैसे लाभ होगा, उस पर भी हम आपको बताएँगे। कई महिलाएँ गर्भाशय की सूजन से परेशान, परेशानी में रहती हैं। ऐसे में जीरा का प्रयोग फायदेमंद हो सकता है। काले जीरे का काढ़ा बना ले और इस काढ़ा में महिलाओं को बिठाएँ, इससे गर्भाशय की सूजन में लाभ होता है। आप काला जीरा के स्थान पर सफ़ेद जीरा का भी उपयोग में ला सकते हैं। ल्यूकोरिया में जीरा का कैसे फ़ायदा होगा वो बता रहे हैं। बहुत सारी महिलाएँ ल्यूकोरिया से ग्रस्त रहती हैं। इस बीमारी में जीरा का सेवन करने से आराम मिलता है। इसके लिए पाँच ग्राम जीरा के चूर्ण और मिश्री के दस ग्राम चूर्ण को मिला लें। इसे चावल के पानी के साथ सुबह और शाम सेवन करें, इससे फ़ायदा होता है। अब हम आपको बताएँगे कि जीरा आँख के आँख में किस तरह फ़ायदा करता है। सात ग्राम काले जीरे को आधा लीटर खोलते हुए जल में डालकर काढ़ा बना ले। इस पानी से आँखों को धोने से आँखों से पानी बहना बंद हो जाता है। काले जीरे के स्थान पर सफ़ेद जीरा भी आप ला सकते हैं और अपने आँखों की रोशनी को बढ़ा सकते हैं। जीरा के आप प्रयोग कर बढ़ाएँ आँखों की रोशनी, तो उसके लिए सात ग्राम काले जीरे को आधा लीटर खोलते हुए जल में डालकर काढ़ा बना ले। इस पानी से आँखों को धोने से आँख की रोशनी बढ़ती है। काले जीरे के स्थान पर आप सफ़ेद जीरा भी ले सकते हैं। अब हम बताएँगे रतौंधी में भी आपको जीरा फायदेमंद होता है। वो कैसे? जीरा, आंवला तथा कपास के पत्तों को ठंडे पानी में पीस लें। इसे सिर पर 21 दिन तक बांधें, इससे रतौंधी में लाभ होता है।
वात कफ विकार में जीरा के सेवन से फायदा। वात विकार के वात विकार के लिए बराबर बराबर भाग में गुड़ एवं जीरा के, के चूर्ण पाँच से दस ग्राम की मात्रा में को उष्णोदक के साथ सेवन करने से भी लाभ होता है। वात और कफ दोष के कारण बुखार है तो गुड़ अथवा मधु के साथ पाँच दस ग्राम जीरा के पेस्ट का सेवन करें। इसके बाद छाछ पी पीकर धूप में पसीना निकालने तक बैठे रहें। इससे वात कफ दोष वाला बुखार उतर जाता है। मलेरिया में जीरा के सेवन से कैसे लाभ होगा? मलेरिया बुखार के लिए करेले के 10 मिली रस में जीरे का 5 ग्राम चूर्ण मिला लें। इसे दिन में तीन बार पिलाने से लाभ होता है। चार ग्राम जीरा के चूर्ण को गुड़ में मिलाकर खाने से एक घंटा पहले लें। इससे मलेरिया और वात रोग ठीक होते हैं। आग से जलने पर जीरा का प्रयोग कैसे करेंगे? अगर किसी व्यक्ति का कोई अंग आग से जल गया है तो जीरे के पेस्ट को मदन फल तथा राल मिलाकर घी में पकाएं। इससे आग से जलने वाले स्थान पर लगाएँ, इससे फायदा होता है। मूत्र रोग में जीरा के गुण और उससे लाभ। श्यामले जीरा का काढ़ा बना ले, इसमें 10 से 30 मिली मिश्री मिलाकर पीने से मूत्र रोग में लाभ होता है। बवासीर में जीरा का औषधीय प्रयोग। बवासीर में जब गुदा बाहर आकर सूज जाए तब काले जीरे को पानी में उबाल ले, इस पानी से मस्से को सेके, इससे बवासीर में फायदा होता है। इसी तरह पाँच ग्राम सफ़ेद जीरे को पानी में उबाल लें, जब पानी एक चौथाई बच जाए तो उसमें मिश्री मिला कर सुबह और शाम पिए, इससे बवासीर में होने वाला दर्द और सूजन ठीक होता है। श्यामले रंग वाले जीरे को पानी में पीस कर बवासीर के मस्सों पर लेप करें, इससे भी बवासीर में लाभ होता है। लकवा या पैरालिसिस में जीरा के क्या फायदे क्या गुण है वो बताएँगे आपको। शरीर के निचले भाग में लकवा मारने पर जीरा को पीस कर लगाएँ, इससे फायदा हो सकता है। मकड़ी का विष उतारने के लिए जीरा का उपयोग कैसे करेंगे वो भी हम बता रहे हैं आपको। सौंठ और जीरे को पानी के साथ पीस कर लगाने से मकड़ी का विष उतरता है। अब आपको हम एक और सा चीज़ बताएँगे, कुत्ते के काटने पर जीरा के औषधीय प्रयोग से फायदा। किसी व्यक्ति को कुत्ता काट ले तो उसे बहुत परेशानी होना, परेशान होना पड़ता है। कुत्ते के काटने पर उसके दांतों की विष से व्यक्ति को रेबीज होने की संभावना रहता है। ऐसे में चार ग्राम जीरा और चार ग्राम काली मिर्च को घोंट कर छान लें। इसे सुबह और शाम पिलाने से कुत्ते का विष में लाभ मिलता है।
बिच्छू का विष उतारने के लिए जीरा का इस्तेमाल कैसे करें? बिच्छू के काटने पर जीरे और नमक को पीसकर घी और शहद में मिला लें। इसे थोड़ा सा गर्म कर लें। इसे बिच्छू के डंक वाले स्थान पर लगाएँ, बिच्छू का विष उतर जाता है। जीरा में घी एवं सेंधा नमक मिलाकर कट पीस लें। इसे बहुत महीन पेस्ट बनाकर थोड़ा गर्म कर लें। इसे बिच्छू के काटने वाले स्थान पर लेप करें, इससे दर्द में आराम मिलता है। अब हम आपको बताएँ जीरा कहाँ उगाया जाता है। जीरे की खेती पूरे भारत में की जाती है, खासकर उत्तर प्रदेश, राजस्थान और पंजाब में जीरा की खेती बहुत अधिक मात्रा में की जाती है। कृष्ण एवं श्यामला जीरा, काला जीरा की खेती गढ़वाल, कुमाऊं, कश्मीर, अफगानिस्तान और बलूचिस्तान में होती है। यहाँ जीरा 2000 से 3400 मीटर की ऊंचाई तक पाया जाता है। तो आज का ये जानकारी कैसा लगा, कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल में अपनी राय दें। आपका दिन शुभ रहे। Thanks audience, thanks listener.
Welcome to robust news. Robust news में आपका स्वागत है। इसके आज जो हम दिखाएंगे वो है काली मिर्च। तो ब्लॉग पर बने रहेंगे। काली मिर्च का भोजन में प्रयोग करने से भी आपको बहुत लाभ मिलता है। उदाहरण के लिए ठंड के दिनों में बनाए जाने वाले सभी पकवानों में काली मिर्च का उपयोग किया जाता है ताकि ठंड और गले की बीमारियों से रक्षा हो सके। काली मिर्च नपुंसकता, रजोरोध यानी मासिक धर्म के न आने, चर्म रोग, बुखार तथा कुष्ठ रोग आदि में लाभकारी है। आंखों के लिए यह विशेष हितकारी होता है। जोड़ों का दर्द, गठिया, लकवा एवं खुजली आदि में काली मिर्च में पकाए तेल की मालिश करने से बहुत लाभ होता है। विभिन्न रोगों में इसका उपयोग होता है। तो चलिए हम कुछ विधि बताएंगे। सिर दर्द दूर करने करे काली मिर्च का सेवन। एक काली मिर्च को सुई की नोक पर लगाकर उसे दीपक में जला ले। उसमें से निकलने वाले धुएं को सूंघने से सिर दर्द में आराम होता है। इससे हिचकी भी बंद होती है। भृंगराज के इस रस अथवा चावलों के पानी के साथ काली मिर्च को पीसकर माथे पर लेप करने से आधी सीसी का दर्द यानी माइग्रेन भी ठीक होता है। सिर के जुएं यानी डेंड्रफ और रूसी भगाए काली मिर्च का प्रयोग। तो बालों में जूं हो जाने पर 10 से 12 सीताफल के बीज और 5-6 काली मिर्च को पीस कर सरसों के तेल में मिला लें। इसे रात में सोने से पहले बालों की जड़ों में लगा लें। सुबह बाल धोकर साफ कर लें, जूं नष्ट हो जाएगी। सिर के बाल यदि झड़ते हों तो काली मिर्च को प्याज व नमक के साथ पीस कर लगाने से लाभ होता है।
बालों से जू निकालने के घरेलू नुस्खे। खांसी जुकाम दूर करे काली मिर्च का सेवन। काली मिर्च के दो ग्राम चूर्ण को गर्म दूध तथा मिश्री के साथ पी लेने अथवा इसके साथ दाने निगलने से जुकाम तथा खांसी में लाभ होता है। 50 ग्राम दही 15 से 20 ग्राम गुड़ और एक डेढ़ ग्राम काली मिर्च चूर्ण को मिला लें। इसे दिन में तीन चार बार सेवन करने से जुकाम में लाभ होता है। आँखों की बीमारी में फ़ायदेमंद होता है काली मिर्च ब्लैक पेपर। काली मिर्च को दही के साथ पीस कर आँखों में काजल की तरह लगाने से रतौंधी में लाभ होता है। इसे अत्यंत सावधानी पूर्वक बाहर बाहर ही लगाएँ। आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए रोज़ाना सुबह आधा से एक ग्राम तक काली मिर्च में एक चम्मच घी तथा आवश्यकता अनुसार मिश्री मिलाकर बांटें। बाद में दूध पिएँ, इससे आँखों की बीमारी में लाभ होता है। आँखों की पलकों पर अगर फुंसी हो जाए तो काली मिर्च को पानी में घिस कर लेप करने से फुंसी पककर फूट जाती है। काली मिर्च के आधे ग्राम चूर्ण को एक चम्मच देसी घी में मिलाकर खाने से अनेक प्रकार के नेत्र रोगों का, नेत्र रोगों का खात्मा होता है। दांत दर्द में दिलाए काली मिर्च का इस्तेमाल। काली मिर्च के एक दो ग्राम चूर्ण को तीन चार जामुन या अमरूद के पत्तों या पोस्त पोस्त दानों के साथ पीस ले। इससे कुल्ला करने से दांत दर्द ठीक होता है। गले के दर्द व आवाज़ बैठ जाने पर भी यह प्रयोग लाभप्रद है। सेंधा नमक, काली मिर्च, शहद तथा नींबू के रस को मिलाकर तालू पर लेप करने से मुँह के छाले में लाभ होता है। दम्मा खांसी में किस तरह से इसका इलाज होता है, अब हम वो बताएँगे। दो तीन ग्राम काली मिर्च चूर्ण को शहद और घी असमान मात्रा में मिला ले। इसे सुबह शाम चाटने से सर्दी, सामान्य खांसी, दम्मा और सीने का दर्द मिटता है। इससे फेफड़ों में जमा कफ निकल जाता है। 200 मिली गाय के दूध में दो ग्राम काली मिर्च चूर्ण को पकाकर पिलाने से दम्मा खांसी में लाभ होता है। यदि खांसी बार बार उठती हो, भोजन निगलने में कष्ट हो तो दिन में दो तीन बार काली मिर्च के हल्के काढ़े से कुल्ला करें। काली मिर्च चूर्ण दो भाग, पीपल चूर्ण दो भाग, अनार की छाल चार भाग तथा जौ एक भाग का चूर्ण बना ले। इसमें आठ भाग गुड़ मिलाकर एक एक ग्राम की गोली बना ले। इसे दिन में तीन बार सेवन करने से गले का दर्द, कष्टदायक खांसी में लाभ होता है। गले की खराश व खांसी में दो तीन काली मिर्च मुँह में रखकर चूसने मात्र से लाभ होता है।
दस्त रोकने के लिए काली मिर्च का प्रयोग किस तरह से करें, अब हम उसके बारे में जानकारी देंगे। एक भाग काली मिर्च की चूर्ण तथा एक भाग भुनी हींग को अच्छी तरह खरल कर लें। इसमें दो भाग शुद्ध देसी कपूर मिलाकर 125 मिलीग्राम की गोलियाँ बना लें। इसे आधे घंटे के अंदर से एक एक गोली देने से हैजे की शुरुआती यानी प्रथम अवस्था में लाभ होता है। काली मिर्च की चूर्ण एक ग्राम तथा भुनी हींग एक ग्राम को अच्छी तरह खरल कर लें। इसमें तीन ग्राम अफीम मिलाकर, तीन ग्राम अफीम मिलाकर शहद में घोटकर बारह बारह गोलियाँ बना लें। एक एक गोली एक एक घंटे के अंदर से अंतर अं, अंतर में दें, बहुत समय तक ना दें। इससे पेचिश में भी अत्यंत लाभ होता है। अफीम मिले होने के कारण इसका प्रयोग सावधानी से करें। काली मिर्च चूर्ण एक दो ग्राम, हींग एक एक बटे चार ग्राम तथा अफीम एक सौ मिलीग्राम एक सौ मिग्रा को मिला लें। इसे जल या शहद के साथ सुबह, दोपहर तथा साय सेवन करने से पेचिश में लाभ होता है। पेट के रोगों में किस तरह फायदेमंद होता है काली मिर्च, चलिए उस पर हम आपको जानकारी देंगे। दो तीन ग्राम काली मिर्च चूर्ण को एक कप छाछ के साथ सुबह खाली पेट लेने से पेट के कीड़े निकल जाते हैं। आठ दस काली मिर्च को पाँच सात ग्राम शिरीष के पत्तों के साथ पीस कर छान लें। इसे पीने से गैस के कारण होने वाले पेट दर्द और पेट फूलने में आराम मिलता है। एक कप पानी में आधा नींबू निचोड़ लें। इसमें पाँच छः काली मिर्च का चूर्ण मिलाकर भोजन के बाद सुबह शाम पीने से पेट की गैस, भूख का घटना बढ़ना आदि में लाभ होता है। काली मिर्च के चूर्ण के साथ बराबर भाग सौंठ, पीपा, पिपली, जीरा और सेंधा नमक मिला लें। एक एक ग्राम की मात्रा में भोजन के बाद गर्म जल के साथ लेने से अपच तथा बदहजमी में लाभ होता है। काली मिर्च, सौंठ, पीपल तथा हरड़ चूर्ण मिलाकर, हरड़ का चूर्ण मिलाकर शहद के साथ देने से अथवा इसके काढ़े को पीने से अपच तथा पेट की गैस में लाभ होगा। बवासीर में किस तरह से काली मिर्च फायदा करता है, अब हम उस पर भी आपको जानकारी देंगे। दो ग्राम काली मिर्च चूर्ण, एक ग्राम भुना जीरा, पंद्रह ग्राम शहद या शक्कर को मिला ले। दो बार छाछ के साथ या गर्म जल के साथ सेवन करने से बवासीर में लाभ होता है। काली मिर्च चूर्ण 25 ग्राम, भुना जीरा चूर्ण 35 ग्राम और शुद्ध शहद 180 ग्राम को मिला ले। इसे अवलेह यानी चटनी बनाकर रखें। इस अवलेह यानी चटनी को तीन से छः ग्राम की मात्रा में दिन में तीन बार सेवन करें। इससे बवासीर में फायदा होता है।
काली मिर्च और जीरे के मिश्रण के साथ तीन चार मास तक सेवन करते रहने से बवासीर में आराम मिलता है। इससे कमजोरी या वृद्धावस्था के कारण हुए बवासीर का गुदभ्रंश यानी कांच निकलना ठीक होते हैं। इससे पाचन व जठराग्नि ठीक रहती है। कब्ज और पेट की गैस में भी यह प्रयोग लाभप्रद है। एक ग्राम काली मिर्च चूर्ण को शहद के साथ दिन में तीन बार प्रयोग करें। इससे गुदा का बाहर निकलना बंद हो जाता है। पेशाब संबंधी बीमारी में काली मिर्च किस तरह फ़ायदा है करेगा वो हम बताएँगे। एक काली मिर्च और बराबर मात्रा में खीरा या ककड़ी के बीज को 10-15 मिली पानी के साथ पीस ले। इसमें मिश्री मिलाकर छान कर पिलाए। इससे पेशाब में जलन तथा पेशाब में दर्द आदि की परेशानी में लाभ होता है। नपुंसकता दूर करे काली मिर्च। चलिए एक गिलास दूध में आठ दस काली मिर्च को डाल लें। इसे अच्छी तरह उबाल कर सुबह शाम नियम पूर्वक सेवन करने से बीज विकार ठीक होता है। गर्मी के मौसम में मात्रा कम की जा सकती है। घाव सुखाने में भी काली मिर्च का इस्तेमाल होता है। चलिए काली मिर्च को पानी में पीस कर फोड़े फुंसी व सूजन पर लेप करने से घाव सूख जाता है। इससे घाव जल्दी भर जाते हैं और सूजन दूर होती है। हिस्टीरिया में फायदेमंद मरीच का प्रयोग। तीन ग्राम वच चूर्ण में एक ग्राम काली मिर्च का चूर्ण मिला ले। इसे खट्टी दही के साथ सुबह खाली पेट सेवन करने से हिस्टीरिया में लाभ होता है। चेहरे के लकवा में किस तरह से काली मिर्च का इस्तेमाल किया जाता है? अर्दित रोग यानी फेशियल पैरालिसिस में चेहरे के अंगों में लकवा मार देता है। यदि जीभ में जकड़न हो तो मिर्च के चूर्ण को जीभ पर घिसने से लाभ होता है। काली मिर्च चूर्ण को किसी भी वातशामक तेल में मिला ले। इसे लकवाग्रस्त अंग पर मालिश करने से बहुत लाभ होता है। कमजोरी दूर करेगा, शारीरिक ताकत बढ़ाएगा। वो कैसे कमजोरी, आलस, उदासीनता आदि दूर करने के लिए काली मिर्च के चार पाँच दाने, सौंठ, दालचीनी, लौंग और इलायची थोड़ी थोड़ी मात्रा में मिला ले। इसे चाय की तरह उबाल ले। इसमें दूध और शक्कर मिलाकर पीने से लाभ होता है। बुखार में किस तरह काली मिर्च का इस्तेमाल करते हैं उस पर हम आपको बताएँगे। एक से तीन ग्राम काली मिर्च चूर्ण में आधा लीटर पानी और 20 ग्राम मिश्री मिलाकर आठवां भाग शेष रहने तक उबाल कर काढ़ा बना ले। इसे सुबह, दोपहर तथा शाम पिलाने से साधारण बुखार यानी वायरल फीवर में लाभ होता है। पाँच दाने काली मिर्च, अजवाइन एक ग्राम और हरी गिलोय दस ग्राम सबको 250 मिली पानी में पीस छान कर पिलाने से तेज बुखार में लाभ होता है।
एक ग्राम काली मिर्च चूर्ण को शहद के साथ दिन में तीन बार सेवन करने से गैस के कारण होने वाला बुखार तथा पेट दर्द दूर होता है। काली मिर्च के नुकसान क्या होते हैं, अब उन पर भी अब थोड़ा सा ध्यान देंगे। इन रोगों की अवस्था में काली मिर्च का उपयोग नहीं करना चाहिए। घाव, एसिडिटी, खूनी बवासीर, गर्भावस्था की अवस्था। तो आपको कैसी जानकारी लगा, कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में अपनी राय दें। आपका दिन शुभ रहे। Thanks audience, thanks listener. Welcome to robust news. Robust news में आपका स्वागत है। एक बार हम आपको बताते चले कि मात्र फल ही नहीं, जामुन स्वस्थ को पहुंचाता है इतने सारे लाभ। जम्बू जामगाछ, जम्बू और जम्बू भावल, ये सभी जामुन के ही नाम है। बारिश का मौसम शुरू होते ही पेड़ों पर जामुन पकने लगता है। जामुन का पेड़ बहुत ऊंचा होता है, इसकी छाल सफ़ेद होती है। बैसाख मास में इसमें मंजरियाँ आती हैं, बाद में फल लगते हैं। इसके वृक्ष पूरे भारत में पाए जाते हैं, परंतु शुष्क स्थानों पर यह वृक्ष नहीं उगता। जामुन कई तरह का होता है। जंगली जामुन का फल खट्टा और छोटा होता है, जबकि अन्य प्रकार के जामुन आकार में बड़े और मीठे होते हैं। जामुन के गूदे में लगभग चौरासी प्रतिशत जल होता है। साथ ही इसमें लगभग चौदह प्रतिशत कार्बोहाइड्रेट तथा अल्प मात्रा में प्रोटीन और वसा भी होता है। इसके अतिरिक्त इसमें vitamin A, B, C, malic acid, gallic acid, oxalic acid तथा टेनिन भी होता है। अच्छे स्वाद के साथ साथ जामुन में कई चिकित्सीय गुण भी हैं, जो कि हमारे लेबोरेटरी में चेक किया गया है। इसे गूदे, गुठली, वृक्ष की छाल तथा पत्तों का अनेकों रोगों के इलाज में उपयोग किया जाता है। जामुन के वृक्ष की छाल रूखी, कसेली, मलरोधक, पाक में मधुर तथा खट्टी होती है। यह पित्त के प्रकोप को दूर करती है तथा रक्त विकारों को दूर कर रक्त को साफ करती है। गले के रोगों तथा कफ को दूर करने में भी यह सहायक होती है। अतिसार होने पर भी इसका प्रयोग किया जाता है। फल के रूप में जामुन भारी, मलरोधक, कसेला, मीठा, ठंडा, मंदाग्नि कारक, बादी और कफ पित्त नाशक है। यूनानी चिकित्सा पद्धति के अनुसार जामुन दूसरे दर्जे में शीत और रुक्ष, उष्ण यकृत को बल देने वाला और गर्मी को शांत करने वाला होता है। वमन होने पर यानी उल्टी होने पर जामुन के कोमल पत्ते चबाने या उनके या उसके पत्तों का रस पीने से लाभ पहुंचता है। जामुन की छाल जलाकर उसकी राख को शहद के साथ चबाने से भी उल्टियों में लाभ पहुंचता है। इसको नोट कर लीजिए क्योंकि ये जनरली घर में काम आता है।
जामुन के कोमल तथा ताजे पत्तों को पानी में घोटकर कुल्ला करने से मुँह के छाल, मुँह में जो छाले होते हैं वो ठीक होते हैं। इसकी कच्ची कोपले चबाने या उसका रस निकालकर मुँह में डालने से भी छालों में आराम मिलता है। यूँ तो जामुन की लकड़ी एक अच्छी दातुन है, परंतु इससे मंजन भी बनाया जा सकता है। इसके लिए जामुन के पत्तों की राख में थोड़ा सा सेंधा नमक पीस कर मिला लें। इस मंजन के प्रयोग से सभी दंत विकार दूर हो जाएँगे। गला खराब होने पर जामुन की गुठलियों को पीसकर उसमें शहद मिलाकर गोलियाँ बना लें। दिन में चार बार दो दो गोलियाँ चूसने से कुछ दिनों में गला ठीक हो जाता है। कंठव्रण होने पर छाल के काढ़े से गरारे करने पर आराम मिलता है। जामुन के फल को भोजन पचाने वाला तथा भूख बढ़ाने वाला माना जाता है। जामुन को नमक के साथ खाने या जामुन के रस में सेंधा नमक मिलाकर पीने से भोजन का पाचन ठीक हो जाता है। पेट दर्द, दस्त तथा पेचिश में भी इससे लाभ मिलता है। अरुचि में जामुन जामुन को नमक मिर्च के साथ खाना चाहिए। जामुन की पत्ती में दूध, शहद और शहद की मात्रा से आधा घी मिलाकर पीने से खूनी दस्त में लाभ पहुँचता है। इस मिश्रण को बनाते समय ध्यान रखें कि घी की मात्रा शहद से आधी ही होनी चाहिए। घी और शहद भी बराबर मात्रा में न मिलाएँ। जामुन यकृत को उत्तेजित करने वाला होता है। प्रतिदिन प्रातःकाल जामुन के 10 ग्राम रस में सेंधा नमक मिलाकर लेने से बढ़ा हुआ यकृत ठीक हो जाता है। जामुन के वृक्ष की छाल के काढ़े से जख्म धोने से जख्म भरने में मदद मिलती है। जामुन की गुठली को पीसकर मुहासे तथा फुंसियों पर लगाने से लाभ होता है, परंतु इस दौरान गर्म तथा खट्टे खाद्य पदार्थों का सेवन नहीं करना चाहिए। श्वेत प्रदर के इलाज में भी जामुन की छाल का प्रयोग लाभकारी होता है। इसके लिए जामुन की 10 ग्राम छाल को 100 ग्राम पानी में उबाले 25 ग्राम रहने पर दिन में दो बार दो चम्मच का सेवन करें। मधुमेह के रोगियों के लिए जामुन अमृत के समान है। इसके बीजों में विद्यमान जम्बोलिन शरीर में पहुंचकर भोजन के साथ ग्रहण किए गए स्टार्च को शुगर में नहीं बदलने देता, जिससे रक्त में शुगर सामान्य से अधिक नहीं हो पाती। जामुन की गुठली के चूर्ण की दो दो ग्राम मात्रा दिन में दो बार पानी के साथ कुछ दिनों तक लेने से रक्त में शुगर सामान्य स्तर पर आ जाता है। पेशाब में शक्कर जाने पर जामुन के बीज और गुड़मार की पत्ती का चूर्ण ठंडे जल के साथ लेना चाहिए। जामुन के कोमल पत्ते, आम के कोमल पत्ते तथा कैथ कपास के फल को बराबर मात्रा में मिलाकर पीसे और निचोड़कर रस निकाले। इसमें शहद मिलाकर कान में डालने से कान का बहना रुक जाता है। जामुन में खट्टा और कसैला।
रस होता है। इस कारण दूध के साथ इसका सेवन निषेध है, क्योंकि इससे पेट में विकार उत्पन्न हो सकते हैं। आपको आज का ये खबर और आज का ये प्रैक्टिकल और आज का ये तजुर्बा आपको कैसा लगा कमेंट में अपनी राय देंगे। आपका दिन शुभ रहे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसको अपने दोस्त बंधुओं में शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फल से यानी कि जामुन के फल से होने वाले फ़ायदे की जानकारी मिले। आपका दिन शुभ रहे। Thanks audience, thanks listener.
Welcome to robust news. Robust news में आपका स्वागत है। आज हम आपको लेते चलते हैं पपीते के बारे में जानकारी और उसके फ़ायदे, इसके बारे में हम आपको बताएंगे, तो बने रहेंगे चैनल पर। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम हमेशा नई जानकारी और नई खबरों को लेकर ही आपके पास आते हैं। जिस खबर पर किसी की नज़र नहीं होती उस खबर पर हमारी टीम की नज़र होती है। जहां से लोग सोचना छोड़ देते हैं वहां से हमारे चैनल के बंदे, हमारे चैनल के लोग सोचना चालू करते हैं। पपीता एक फल है। पपीता का वैज्ञानिक नाम करिक्का पपाया, करिक्का पपाया है। इसकी फैमिली कैरिकेसी है। इसका औषधीय उपयोग होता है। पपीता स्वादिष्ट तो होता ही है, इसके अलावा स्वास्थ्य के लिए भी लाभकारी है। सहज पाचन योग्य है। पपीता भूख और शक्ति बढ़ाता है। यह पली प्लीहा यकृत को रोगमुक्त रखता है और पीलिया जैसे रोगों से मुक्ति देता है। कच्ची अवस्था में यह हरे रंग का होता है और पकने पर पीले रंग का हो जाता है और इसके कच्चे और पके फल दोनों ही उपयोग में आते हैं। कच्चे फलों की सब्जी बनती है। इन कारणों से घर के पास लगाने के लिए यह बहुत उत्तम फल है। इसके कच्चे फलों से दूध भी निकाला जाता है, जिससे पपेन तैयार किया जाता है। पपेन से पाचन संबंधी औषधियाँ बनाई जाती है। अतः इसके पके फल का सेवन उदर विकार में लाभदायक होता है। पपीता सभी उष्ण समशीतोष्ण जलवायु वाले प्रदेशों में होता है। उच्च रक्तदाब पर नियंत्रण रखने के लिए पपीते के पत्ते को सब्जी में प्रयोग करते हैं। पपीते में ए, डी, बी विटामिन और कैल्शियम, लोह, प्रोटीन आदि तत्व विपुल मात्रा में होते हैं। पपीते से वृद्धि बढ़ता है, त्वचा रोग दूर होते हैं, जख्म जल्दी ठीक होते हैं, मूत्र मार्ग की बीमारी यानी पेशाब करने की बीमारी दूर होती है, पाचन शक्ति बढ़ती है, मूत्राशय की बीमारी दूर होती है, खांसी के साथ रक्त आ रहा हो तो वह रुकता है, मोटापा दूर होता है। कच्चे पपीते की सब्जी खाने से स्मरण शक्ति यानी याददाश्त की शक्ति बढ़ती है। पपीता और ककड़ी हमारे स्वास्थ्य केंद्र के लिए उपयुक्त है।
चलिए अब बताते हैं हम आपको कि भारत में क्या हाल है। भारत में पपीता अब से लगभग 300 वर्ष पूर्व आया। आरंभ में भारतवासियों ने फलों में ही के कारण इसको कदाचित अधिक पसंद नहीं किया, परंतु अब अच्छी और नई किस्मों के फलों में ही नहीं होती। शीघ्र फलने वाले फलों में पपीता अत्यंत उत्तम उत्तम फल है। पेड़ लगाने के बाद वर्ष भर के अंदर ही यह फल देने लगता है। इसके पेड़ सुगमता से उगाए जा सकते हैं और थोड़े से क्षेत्र में फल के अन्य पेड़ों की अपेक्षा अधिक पेड़ लगते हैं। इसके पेड़ कोमल होते हैं और पाले से मर जाते हैं। ऐसे स्थानों में जहाँ शीतकाल में पाला पड़ता हो, इसको नहीं लगाना चाहिए। यहाँ उपजाऊ दोमट भूमि में अच्छा फलता है। ऐसे स्थानों में जहाँ पानी भरता हो, पपीता नहीं बढ़ता। पेड़ के तने के पास यदि पानी भरता है तो इसका तना गलने लगता है। पपीते के खेत में पानी का निकास अच्छा होना चाहिए। इसका बीज मार्च से जून तक बोना चाहिए। प्राय अप्रैल मई में बीज बोते हैं और जुलाई अगस्त में पेड़ लगाते हैं। यदि सिंचाई का सुप्रबंध हो तो फरवरी मार्च में इसका पेड़ लगाना अति उत्तम होता है। पेड़ लगाने के लिए पहले आठ या दस फुट के फासले से डेढ़ या दो फुट गहरे गोल गड्ढे खोद लेने चाहिए। गड्ढे के केंद्र में पेड़ लगाना चाहिए। पेड़ों की सिंचाई के लिए उनमें छल्लेदार थाले बनाकर आवश्यकतानुसार पानी देते रहना चाहिए। पपीतों के पेड़ों में नर एवं मादा पेड़ अलग होते हैं। नर पेड़ों में केवल लंबे लंबे फूल आते हैं, इनमें फल नहीं लगते। जब पेड़ फलने लगते हैं तो केवल 10 प्रतिशत नर पेड़ों को छोड़कर अन्य सब नर पेड़ों को उखाड़ फेंकना चाहिए। पपीते के पेड़ में तीन या चार साल तक ही अच्छे फल लगते हैं। आवश्यकता अनुसार यदि तीसरे चौथे साल पपीते के दो पेड़ों के बीच में नए पेड़ लगाते रहे तो चौथे पाँचवें साल नए फलने वाले पेड़ तैयार हो जाते हैं। नए पेड़ तैयार हो जाने पर पुराने पेड़ों को उखाड़ फेंकना चाहिए। इसकी मुख्य किस्में हनीड्यू, मधुबिंद, सिलोन, रांची आदि हैं। पपीता खाने के अनेक लाभ है। यह बहुत ही उत्तम फल है। पपीता का दूध पाचक, जंतु नाशक, उदर रोग वाहक होता है। इसके कारण कृमि नष्ट होते हैं, पाचन अच्छी तरह से होता है। इसके साथ ही पपीते के दूध में शक्कर डालकर लेने से अपचन नहीं होता। कच्चे पपीते की सब्जी अथवा कोशिम्बीर अपचन की परेशानी सहन करने वाले के लिए वरदायी है।
मलावरोध, आता अता की दुर्बलता और उदय रोग और हृदय पर पपीते सेवन करना लाभदायक होता है। पपीते के रस से अरुचि दूर होती है, हाथों पड़े हुए अन्न का नाश होता है, सिर दर्द दूर होता है, खट्टी डकार आना बंद होता है, दांत खाज खुजली और गजकरण इस पर पपीते का चिक लगाने से फायदा होता है। कच्चे पपीते का रस चेहरे पर मल कर लगाने से फोटो फुंकर झाइयाँ नहीं होती है। पपीते से सफ़ेद पेशी की बढ़ोतरी होती है। गर्भावस्था में स्त्रियों ने पपीता नहीं खाना चाहिए। पपीता गर्म तासीर का होने से गर्भवती महिलाओं को परेशानी होती है। अब थोड़ा आपको हम बताते हैं, किसी फल के ऊपरी त्वचा को छिलका कहते हैं, जैसे केले का छिलका।
क्या हुआ?
अब हम आपको बताएँगे कि जो पपीते हैं इसके साइंटिफिक तो आपको मैंने बताया, तरीका बताया कि कैसे लगाते हैं, लेकिन पपीता खाने के क्या फ़ायदे हैं, चलिए उस पर भी हम आपको जानकारी देंगे।
अंडा दूध तू दूध भी नहीं मांगेगी।
जानकारी आपको बहुत ही महत्वपूर्ण और बेस्ट लगेगा। पपीता एक ऐसा फल है जो आपको कहीं भी आसानी से मिल जाता, मिल जाएगा। अगर आपके घर के सामने कोई ज़मीन है तो आप इसको पेड़ भी लगा सकते हैं। एक ऐसा फल है जिसके कच्चा होने पर भी इस्तेमाल में लाया जा सकता है। पपीता एक ऐसा फल है जो कहीं भी आसानी से लग जाता है। इसका छिलका बेहद मुलायम होता है जो आसानी से उतार, उतर जाता है। इसे स्व, इसे काटने पर इसके भीतर कई छोटे-छोटे काले रंग के बीज होते हैं। स्वास्थ्य के लिहाज से यह एक बहुत बड़े ही फायदेमंद फल है। अब पहला फायदा क्या है? कोलेस्ट्रॉल कम करने में सहायक पपीते में उच्च मात्रा में फाइबर मौजूद होता है। साथ ही ये विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट्स से भी भरपूर होता है। अपने इन्हीं गुणों के चलते ये कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करने में काफ़ी असरदार है।
इसको मत दिए।
वजन घटाने में एक मध्यम आकार के पपीते में 120 कैलोरी होती है।
ऐसे करते रहो।
ऐसे में अगर आप वजन घटाने की बात सोच रहे हैं तो अपने डाइट में पपीते को ज़रूर शामिल करें।
उंगली से नहीं उंगली से करो ना ऐसे करो आराम।
इसमें मौजूद फाइबर्स वजन घटाने में मददगार होते हैं। रोग प्रतिरक्षा क्षमता बढ़ाने में रोग प्रतिरक्षा क्षमता अच्छी हो तो बीमारियाँ दूर रहती है। पपीता आपके शरीर के लिए आवश्यक विटामिन सी की मांग को पूरा करता है। ऐसे में अगर आप हर रोज़ कुछ मात्रा में पपीता खाते हैं तो आपके बीमार होने की आशंका कम हो जाएगी। आंखों की रोशनी बढ़ाने में पपीते में विटामिन सी तो भरपूर होता ही है, साथ ही विटामिन ए भी पर्याप्त मात्रा में होता है। विटामिन ए आंखों की रोशनी बढ़ाने के साथ ही बढ़ती उम्र से जुड़ी कई समस्याओं का समाधान में भी कारगर है। पाचन तंत्र को सक्रिय रखने में पपीते के सेवन से पाचन तंत्र भी सक्रिय रहता है। पपीते में कई पाचक एंजाइम्स होते हैं, साथ ही इसमें कई डाइटरी फाइबर्स भी होते हैं, जिसकी वजह से पाचन क्रिया सही रहती है।
पीरियड्स के दौरान होने वाले दर्द में जिन महिलाओं को पीरियड्स के दौरान दर्द की शिकायत होती है, उन्हें पपीते का सेवन करना चाहिए। पपीते के सेवन से एक और जहां पीरियड साइकिल नियमित रहता है, वहीं दर्द में भी आराम मिलता है। अब हम इस पपीते के कुछ और भी जानकारी के बारे में बताएंगे, इसीलिए आप उबे नहीं, चैनल पर बने रहें। पपीते का जूस, पपीते के पत्तों का जूस पीने से दूर होगी ये जानलेवा बीमारियां। तो बने रहिए चैनल पर। पपीता खाने से पेट सही रहता है और पेट संबंधी कई बीमारियों से भी राहत मिलती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि पपीते के पत्तों का जूस आपको कई जानलेवा बीमारियों से बचाने के काम में भी आता है? पपीता खाने के ढेरों फायदे हम सभी बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, लेकिन क्या आपने कभी इसके पत्तों का जूस पिया है? अगर पिया है तो ठीक है और नहीं पिया तो पीना शुरू कर दीजिए, क्योंकि पपीता खाने के साथ ही इसके पत्तों का जूस पीने से कई तरह की बड़ी बीमारियों को मात दी जा सकती है, ख़त्म की जा सकती है। चाहे वैसे तो ज़्यादातर डेंगू और चिकनगुनिया के रोगियों को इसका जूस पीने की सलाह दी जाती है, लेकिन अगर आप ताउम्र स्वस्थ रहना चाहते हैं तो इसे अपनी डाइट में शामिल किया जा सकता है। आइए जानें पपीते के पत्तों का जूस पीने के फ़ायदे। पपीते के पत्तों के जूस पीने के जो फ़ायदे बता रहे हैं, आप इसको नोट करते जाएंगे, या तो फिर आप अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए या वीडियो को डाउनलोड कर लीजिए और बाद में फिर देखें। पपीते के पत्तों में कैंसर रोधी गुण होते हैं जो कि इम्यूनिटी को बढ़ाने में मदद करते हैं और सर्वाइकल कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर जैसे कैंसर के सेल्स को बढ़ने से रोकते हैं। यानी कि लेडीज लोगों का ब्रेस्ट कैंसर, स्तन कैंसर के बीमारी को समाप्त करता है। दूसरा, इसके पत्तों का जूस पीने से इन्फेक्शन से बचाव होता है। शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाने के साथ ही पपीते के पत्तों का जूस शरीर में बैक्टीरिया की ग्रोथ रोकने में भी सहायक है। यह खून में वाइट ब्लड सेल्स और प्लेटलेट्स को बढ़ाने में भी मदद करता है। डेंगू की रामबाण दवा। डेंगू और मलेरिया से लड़ने में पपीते की पत्तियों का जूस काफ़ी लाभकारी रहता है। यह बुखार की वजह से गिरती प्लेटलेट्स को बढ़ाने और शरीर में कमजोरी को बढ़ने से रोकता है। पीरियड्स के दर्द को करे दूर। कैसे? पीरियड में होने वाले दर्द बहुत जानलेवा होता है। ऐसे में अगर पपीते की पत्ती को इमली, नमक और एक गिलास पानी के साथ मिलाकर काढ़ा बनाया जाए, यानी जूस बना लीजिए और इसे ठंडा करके पिया जाए तो काफ़ी आराम मिलता है। खून की कमी में लाभदायक। पपीते का रस की औषधि से कम नहीं है। अगर आपकी ब्लड प्लेटलेट्स कम हो रही है तो इसे पानी से ब्लड प्लेटलेट्स, इसके पीने से ब्लड प्लेटलेट्स बढ़ जाती है। बस रोज़ाना इस जूस को दो चम्मच लगभग तीन महीने तक पिएं। तो अब तक की जो जानकारी हमने दिया आपको कैसा लगा?
जानकारी आप, आपके पास भी अगर कोई जानकारी है तो आप उसे कमेंट बॉक्स पे कमेंट करें। और हमने करीब करीब जो भी फ़ायदे बताए हैं उसको आप आजमा करके देखिए। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में अपनी राय दें। आपका दिन शुभ रहे। थैंक्स ऑडियंस, थैंक्स लिसनर। हम फिर मिलेंगे अगले एक नए वीडियो पर।